इतिहास की एक मैराथन सीरीज है और इसमें हम कोशिश करेंगे कि रिवीजन करें उन महत्वपूर्ण पॉइंट को जहां से परीक्षा में सीधे सवाल आते हैं। ये एक माइंड मैप रिवीजन सीरीज की एक वीडियो लेक्चर सीरीज है जो नोट्स के साथ हम इस पूरे सीरीज को पढ़ेंगे और आप कोशिश करिएगा इस माइंड मैप कॉन्सेप्ट को साथ साथ लिखते हुए एक शॉर्ट नोट्स बन जाएगा। मतलब कम समय में हम उस संपूर्ण इतिहास को पढ़ लेंगे जहां से आपके परीक्षा में खूब सारे सवाल आते हैं। मतलब कम समय में अगर आप इतिहास में रिवीजन करके आप चाहते हैं कि पूरे अंक अर्जित कर ले तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, जहां पर हम सभी तथ्यों की बात करें। लेकिन सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस पूरे सेशन में, इस पूरे सीरीज में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। और ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन इसमें पूरा सिलेबस आपका कवर होगा, जहां पर एनसीईआरटी, एससीईआरटी उन महत्वपूर्ण पुस्तकों का एक संग्रह है जहां से परीक्षा में खूब सारे सवाल आपके लिए पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, हाँ, कॉपी कलम के साथ शुरू करते हैं। अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले जो हमें इतिहास में प्राचीन इतिहास की सीरीज में पढ़ना है वो हमारे सामने एक एक करके आएगा। पहला है प्राचीन इतिहास के स्रोत। यहां से परीक्षाओं में खूब सारे सवाल आते हैं, जिसमें हम अगर हम स्रोत की बात करें तो हम कहते हैं कि सर पुरातात्विक स्रोत है, उसमें सिक्के भी आते हैं, साहित्यिक स्रोत भी, विदेशी यात्रियों की विवरण भी है, और कई ऐसे सारे स्रोत हैं जिनको हम एक क्रमवार अध्ययन करते हैं। लेकिन उन स्रोतों में हम क्या पढ़े जहां से परीक्षा में सीधे सवाल मिल जाए। दूसरा टॉपिक आपके लिए है यहाँ पे प्राचीन इतिहास का वर्गीकरण, माने ऐतिहासिक कालों का जो वर्गीकरण है, कई बार क्रम सजाने के लिए आ जाता है परीक्षाओं में, क्योंकि कोर्ट वाले प्रश्नों का जमाना है, तो इसलिए यह टॉपिक भी आपके सिलेबस में है, इसकी भी हम लोग शॉर्ट में रिवीजन करेंगे मैराथन सेशन में। सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता एक ऐसा अध्याय है जहां से आपके परीक्षा में जरूर से जरूर सवाल पूछे जाते हैं और यह सिंधु घाटी सभ्यता को महत्वपूर्ण पूरे कवर करेगा माइंड मैप कॉन्सेप्ट के आधार पर, मतलब जो ये माइंड मैप बना हुआ है उस पर पूरा हम लोग कवर करेंगे। दूसरा वैदिक काल, वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ठीक है, तो ये भी महत्वपूर्ण है आपके लिए जो भी वीडियो को देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। ये पूरा नोट्स हैंड रिटन है। और छठी सदी बीसी से भारत माने 600 ईसा पूर्व में एक तरह से देखें धार्मिक स्वतंत्रता की अगर हम बात करें, धार्मिक क्रांति अगर हम बात करें, या एक ऐसा अध्याय है जिसमें हम जैन धर्म और बौद्ध धर्म को पढ़ेंगे, क्योंकि कहने का सेंस अब अलग मत ले जाइएगा वरना कहेंगे सर आप तो क्रांति की बात करें, माने हम ये करें कि एक तरह से कह सकते हैं धार्मिक सुधार आंदोलन कह सकते हैं। फिर महाजनपद को पढ़ेंगे, महाजनपद क्या है, महाजनपदों में भी पढ़ेंगे, मगध को पढ़ेंगे, मौर्य सम मौर्य काल पढ़ेंगे, मौर्य काल से परीक्षा में खूब सारे सवाल आते हैं। फिर मौर्योत्तर काल पढ़ेंगे, मौर्य काल, मौर्योत्तर काल, गुप्त काल, गुप्तोत्तर काल। तो ये हम उस महत्वपूर्ण टॉपिक में पढ़ेंगे। प्राचीन इतिहास सीरीज में आप शायद इसके स्क्रीनशॉट रख लें ताकि आपको ये पता रहे यह हमारा सिलेबस है, यही सब लोग पढ़ने जा रहे हैं। उसके बाद इसकी अगली सीरीज जो है हम मध्यकालीन भारत को पढ़ेंगे, जिसमें पूर्व मध्यकाल 750 से लेकर 1200 तक है, फिर विदेशी आक्रमण, दिल्ली सल्तनत 1206 से 1526, फिर विजयनगर साम्राज्य 1336 से 1585, बहमनी साम्राज्य 1346 से 1518, क्षेत्रीय शक्तियां, सूफी आंदोलन, भक्ति आंदोलन, मुगल साम्राज्य पंद्रह सौ छब्बीस सत्रह सौ सात तक, ठीक है, फिर बाद के मुगल बादशाह सत्रह सौ सात से अठारह सौ सत्तावन। तो ये हम मध्यकालीन भारत के इतिहास में पढ़ेंगे, लेकिन ये लेक्चर भी और आगे मिलेगा। अभी फिलहाल के लिए जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं पूरा ये सेशन है। कोशिश करेंगे इस वीडियो के सेशन में पूरी चीजें कंप्लीट करने के लिए, तो आप लोग भी थोड़ा साथ दीजिएगा। यहाँ पर देखिए माइंड मैप कॉन्सेप्ट हमारे सामने आ गया। अब हम यूं कह सकते हैं आपकी क्लास यहाँ की शुरुआत हो गई है, जहां से हम लोग पढ़ने जा रहे हैं प्राचीन इतिहास। और प्राचीन इतिहास का सबसे पहला जो टॉपिक हमारे सामने और आपके सामने आ रहा है कि वो प्राचीन इतिहास के क्या-क्या स्रोत हैं। तो स्रोत पर अगर हम बात करेंगे तो देखते हैं, थोड़ा सा तेजी से हम लोग चलेंगे इस कॉन्सेप्ट को लेकर। यहां पर पहले तो ये जान लेते हैं कैसे डिवाइड किया गया है। पहले हम देखेंगे इसमें इतिहास जानने के दो प्रमुख स्रोत हैं। एक है साहित्यिक स्रोत, एक क्या है आपका साहित्यिक स्रोत, दूसरा है पुरातात्विक स्रोत। तो पहले हम दो भागों में बांट लेते हैं, साहित्यिक और पुरातात्विक स्रोत में। उसमें बात अगर हम केवल केवल हम यहाँ पे पहले साहित्यिक स्रोत की बात करें तो यहाँ पर हमें दो पॉइंट सबसे पहले मिलता है, विदेशी साहित्य और भारतीय साहित्य। विदेशी साहित्य में देखेंगे यूनान और रोम। यूनान और रोम में क्या है, मेगस्थनीज, टालमी, हेरोडोटस और नियार्कस। इसके अलावा ह्वेन चीनी हित्ती, ह्वेनसांग, फायान। अरब में अबू रहीमान, अलबरूनी, अलम मसूदी और मार्को पोलो। तो ये अरब के हैं। माने विदेशी साहित्य को हम तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं, जहां पर हमें यूनानी, चीनी और अरब के यात्रियों को पढ़ने को मिलने वाला है। दूसरा अगर हम भारतीय साहित्य की बात करें तो यहाँ परीक्षा में खूब सारे सवाल आते हैं, जिसमें सबसे पहले तीन भागों में बांटते हैं हम लोग भारतीय साहित्य को, जिसमें है धर्मनिरपेक्ष, धार्मिक और संगम साहित्य। ठीक, अब इसमें भी अगर हम देखें कि सर धर्मनिरपेक्ष में कौन कौन आते हैं, देखिए धर्मनिरपेक्ष पे अगर हम बात करें तो यहाँ पर है कौटिल्य, जिनकी रचना अर्थशास्त्र परीक्षा में खूब पूछता है, कल्हड़, कल्हड़ की राजतरंगिणी पूछता है, पाणि की अष्टाध्यायी, पिशाचदत्त की मुद्रा राक्षस, कालिदास की रघुवंशम, कालिदास क्या है रघुवंशम, बाणभट्ट की हर्षचरित है। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे संगम साहित्य में तो शिल पादिकारम है, ठीक है, मणिक मखैले है, जीवक चिंतामणि है, तिरुकुरल है। तो हमने दो देख लिया भारतीय साहित्य में अगर हमने देखा तो ये आपके लिए मिल गए। अब धार्मिक की बात करते हैं। धार्मिक में देखिए इसमें दो बड़े एरो मिलेंगे। पहला आपको देखिए जो बाहण साहित्य है, बाहण साहित्य, बाहण साहित्य में क्या क्या है, वेद चार, उपवेद चार, ग्रंथ तीन, स्मृतियां तीन, उपनिषद। देखिए यहाँ पर क्या है, उपनिषद है, आरण्य है, वेदांग है, महाकाव्य है, षष्ठ दर्शन है, पुराण है। तो इस प्रकार हम लोगों ने ब्राह्मण साहित्य को देख लिया। अब ब्राह्मण साहित्य के बाद हम बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य की तरफ बढ़ते हैं। बौद्ध साहित्य में सुत्त पिटक, विनय पिटक, और अभिधम्म पिटक और मिलिंदबाहु बुद्ध चरितम। जैन धर्म में है, परिशिष्ट पर्व है, भद्रबाहु चरित है और भगवती सूत है और कल्पसूत्र है, जो परीक्षा में खूब सारे पूछे जाते हैं। अब ऊपर हम लोगों ने देखा कि संगम साहित्य भी हो गया। अब पुरातात्विक स्रोत में अभिलेख, मूर्तियां, सिक्के, मृदभांड और चित्रकला। इस प्रकार हम प्राचीन भारत के इतिहास सीरीज में एक महत्वपूर्ण जो इतिहास के स्रोत थे उन्हें हम लोगों ने एक बार देख लिया। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास रख ले, इसकी नोट्स आपको टेलीग्राम पर E-Learning With Durgesh के ऐप पर आसानी से मिल जाएगी। यहाँ देखिए अंक की जो लिखा है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, इसका क्या तात्पर्य है, ठीक है। जो यहाँ पे नंबर लिखे हैं वो हम इस सेशन में ही अध्ययन कर लेंगे। अब पुरातात्विक स्रोत के बारे में अगर हम देखें तो कुछ ऐसी चीजें हैं, ऐसे कुछ की पॉइंट है जो हमारे परीक्षा में खूब सारे झोला भर भर के पूछे जा रहे हैं। हम लोगों ने देखा कि यहाँ पर क्या क्या है। पहले सबसे पहले हम अभिलेख की बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से परीक्षा में खूब सारे सवाल आते हैं। जब भी हम अभिलेख की बात करेंगे तो आपके भी जहन में आएगा सर अभिलेख में। अब इस सीरीज में हम पूरे अभिलेख को पढ़ लेंगे। कैसे? पुरातात्विक स्रोत में जब भी हम बात करते हैं तो सबसे पहले उसमें अभिलेख आता है। ऊपर हम लोगों ने देखा, अब हम उसी अभिलेख को पढ़ने जा रहे हैं जो परीक्षा के लिए सबसे ज्यादा उपयोगी। मेरा सवाल आपसे है, अभिलेख क्या है, अभिलेख किसे कहते हैं? आपके अनुसार आपके दिमाग में जब मैं अभिलेख शब्द की बात करता हूं तो किस चीज की डायग्राम बनती है, क्या आपके दिमाग में आता है? अगर हम पुरातात्विक स्रोत में हम बात करें तो सबसे पहला जो आता है ऋग्वैदिक कालीन देवता। ऋग्वैदिक कालीन देवता देखिए इतिहास की जो सीरीज हमने पढ़ा है वहां पर भी आपको मिल जाएगा। ये मेरे द्वारा सभी क्लासेस निःशुल्क देश हित में राष्ट्रित में आपके लिए उपलब्ध है। और यहाँ पर हमने देखा ऋग्वैदिक कालीन देवता जो महत्वपूर्ण है वो है इंद्र देवता, वरुण देवता, मित्र और नासत्य। तो ये ऋग्वैदिक कालीन प्रमुख देवता हैं जो परीक्षा में हमसे पूछ लिए जाते हैं। आगे अगर हम बात करें तो अब देखिए आर्यों का आगमन कहां से हुआ था? मध्य एशिया से। आर्यों का आगमन कहां से हुआ था? मध्य एशिया से हुआ था। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये सीरीज क्या है, एक तरह से इस सीरीज की अगर हम बात करें, जो लोग भी वीडियो को देख रहे हैं वो मैराथन सेशन है, हम इसलिए थोड़ा सा फास्ट पढ़ने का प्रयास करेंगे, माने इस सेशन को पूरी तरह से हम लोग तेजी से पढ़ने का प्रयास करेंगे जो लोग इस वीडियो को देख पा रहे हैं, ठीक है। सभी लोग ध्यान दीजिएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया। अब यहाँ पर आता है कि अभिलेख में तो सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण साक्ष्य है वो अभिलेख ही है। जो सबसे महत्वपूर्ण साक्ष्यों की अगर हम बात करें तो हमारे क्या है, वो अभिलेख हैं। अब उस अभिलेखों की अगर हम एक बार बात करें, देखते हैं क्या क्या चीजें हमें आपको पढ़ने के लिए क्रम में मिलती है। सबसे पहले अगर जानेंगे तो हम लोगों ने देखा है कि बोगजफोई, बोगजफोई का अभिलेख जो मध्य एशिया में था, बोगजफोई का अभिलेख जो था वो मध्य एशिया में था, जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण साक्ष्य जो बताता है कि आर्य का भारत में आगमन हुआ था। फिर अशोक की बात करेंगे तो दो अभिलेख हमारे लिए महत्वपूर्ण, एक अभिलेख तो हो गया बोगजकोई का, दूसरा अशोक का। अशोक के अभिलेख को हम बहुत ध्यान से पढ़ेंगे और जानने का प्रयास करेंगे ये परीक्षा के लिए किस प्रकार से उपयोगी है। और अशोक के जो अभिलेख है ये भारत में सबसे प्राचीन माना जाता है। अगर हम यहाँ पे देखें तो ये देखिए, ये अशोक के जो अभिलेख है यहाँ पर हम लोग ने देखा अशोक के ये भारत में प्राचीन है। अब इनकी अगर हम बात करें तो इसमें मास्की तथा गुर्जरा, मास्की तथा गुर्जरा क्या है, यह अशोक का नाम उल्लेखित पूछा जाता है कि अशोक का नाम किस अभिलेख में उल्लेखित है, तो लिख लीजिएगा किसको, मास्को तथा गुर्जरा के अभिलेख में अशोक का नाम लिखा गया है। यह भी परीक्षा के लिए खूब पूछा जाता है। फिर इसमें जानते हैं मास्की और गुर्जरा जो पान गुड्डिया है, ठीक है, यह भी पूछा जाता है जिसमें अशोक का नाम उल्लेखित है। फिर प्रियदर्शी राजा, प्रियदर्शी राजा बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिएगा यहाँ पे देखिए मास्को तथा गुर्जरा और पानक गुड्डिया जो है यह एमपी में है, यहाँ पर प्रियदर्शी राजा अशोक का नाम उल्लेखित है प्रियदर्शी राजा के रूप में, जो बहुत ज्यादा परीक्षा में पूछ लिया जाता है। हाथी गुम्फा रट लीजिए, बहुत ज्यादा पूछा जाता है हाथी गुम्फा। हाथी गुम्फा खारवेल, देखिए हाथी गुम्फा कहाँ पे है, खारवेल। हाथी गुम्फा कहाँ गई आपकी, देखिए हाथी गुम्फा जो है ये खारवेल, ठीक है, ये तिथि रहित अभिलेख है जो वेस्ट बंगाल में, कहां पे है, खारवेल का तिथि रहित अभिलेख है वेस्ट बंगाल में, हाथी गुम्फा खारवेल। ऊपर हम लोगों ने देखा कि मास्को तथा गुर्जरा और पान गुड्डिया, ये अशोक का नाम उल्लेखित प्रियदर्शी राजा में अठारह में जेम्स प्रिंसेप द्वारा पढ़ा गया। किसके द्वारा पढ़ा गया? जेम्स प्रिंसेप के द्वारा पढ़ा गया। कब पढ़ा गया? अठारह में। तो देख रहे हैं की पॉइंट आपको मिल रहा है जो परीक्षा के लिए उपयोगी हो सकता है, ठीक है। हाथी गुम्फा की अगर हम बात करें तो खारवेल तिथि रहित अभिलेख है जो पश्चिम बंगाल में मिला है। उनके शासनकाल की घटनाओं का वर्णन है, मतलब उनके शासनकाल, ध्यान दीजिएगा कि उनके शासनकाल के घटनाओं का वर्णन है और जनगणना का पहला साक्ष्य मिलता है, माने जनगणना का पहला साक्ष्य भी मिलता है। इसके बाद जूनागढ़, जूनागढ़ का गिरनार, देखिए जूनागढ़ गिरनार, यह अभिलेख के बारे में अगर हम देखें तो जूनागढ़ का जो गिरनार रुद्रदामन, किसका? रुद्रदामन, इसमें विजय एवं व्यक्तित्व का वर्णन, इसमें क्या है? विजय और व्यक्तित्व का वर्णन है। और इसमें और क्या चीजें हैं? ये संस्कृत में लिखा गया अभिलेख है, माने जूनागढ़ गिरनार का जो अभिलेख है, ध्यान देने वाली बात है, यह संस्कृत में लिखा गया पहला अभिलेख है जिसमें विजय एवं व्यक्तित्व का वर्णन है। यह गुजरात में है। कहां पर है? गुजरात में। आप इसकी स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आपको सर्च करना है बिना स्पेस दिए दुर्गेश सर, जैसे ही आप दुर्गेश सर सर्च करते हैं E-Learning With Durgesh आएगा, उसे आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा सभी लोग टेलीग्राम पर। आगे हम लोग इस सेशन को पूरा पढ़ेंगे, काफी बड़ा वीडियो होगा लेकिन इंपॉर्टेंट है। अब हम देखेंगे नासिक का, नासिक का गौतमी वलश्री, नासिक का गौतमी वलश्री ये महाराष्ट्र में, कहां पर है? महाराष्ट्र में। ये सातवाहन कालीन घटनाओं का वर्णन करता है। ये क्या करता है? सातवाहन कालीन घटनाओं का वर्णन करता है। देख लीजिएगा यहां पर सातवाहन कालीन घटनाओं का वर्णन करता है कौन? नासिक का गौतमी वलश्री। अगला जो है वो प्रयाग, अगला क्या है? प्रयाग। समुद्रगुप्त का मंत्री हरिसेन। प्रयाग प्रशस्ति भी आप लोगों ने पढ़ा होगा और उसके बारे में आप जानते भी होंगे। तो प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त का मंत्री हरिसेन, विजय एवं नीतियों का वर्णन। इसमें क्या है? विजय और नीतियों का वर्णन है इस अभिलेख में। आप देख लीजिएगा प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के मंत्री हरिसेन, विजय एवं नीतियों का वर्णन है, विजय एवं नीतियों का वर्णन है। इसके बाद अगला जो है आपके सामने ग्वालियर।
ग्वालियर के बारे में जान लीजिएगा। ग्वालियर भोज प्रतिहार, मध्य प्रदेश में ग्वालियर भोज प्रतिहार। अब इसमें क्या है, आपके मन में आएगा कि गुर्जर प्रतिहार शासकों के बारे में जानकारी है। देखिए यहाँ पे गुर्जर एवं प्रतिहार शासकों के बारे में जानकारी है। अगला है मंदसौर। अगला क्या है? मंदसौर। ये मालवा के नरेश यशोवर्मन, मालवा के नरेश यशोवर्मन, यहाँ देखिए एमपी माने मध्य प्रदेश, सैनिक उपलब्धि का वर्णन, इसमें क्या है? सैनिक उपलब्धि का वर्णन है। अगला है ऐहोल अभिलेख। अगला क्या है? ऐहोल अभिलेख। पुलकेशिन द्वितीय बहुत इंपॉर्टेंट है, महाराष्ट्र में पूछा जाता है कि ऐहोल अभिलेख कहाँ है? पुलकेशिन द्वितीय का महाराष्ट्र में है। हर्ष व पुलकेशिन, हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध का वर्णन इस अभिलेख में है, ऐहोल के अभिलेख में। आप इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास जरूर रख लीजिएगा अगर आप इस सेशन को लाइव पढ़ रहे हैं या E-Learning With Durgesh पे पढ़ रहे हैं। अगला आपके लिए बेसन नगर। अगला जो है आपके सामने ये कौन सा है? बेसन नगर। आइए बेसन नगर को देख लेते हैं। बेसन नगर गरुड़ स्तंभ, ये क्या है? गरुड़ स्तंभ। ये कैसा स्तंभ है? गरुड़ स्तंभ है। हेलियोरस, हेलियोरस जो था यमन का राजदूत था। हेलियोरस यमन का राजदूत था। भागवत धर्म की लोकप्रियता, भागवत धर्म की लोकप्रियता का सूचक है ये। कौन सा? बेसल नगर गरुड़ स्तंभ का जो अभिलेख था ये भगवत धर्म का लोकप्रियता का सूचक था। और शुंग शासक नागभद्र का दरबार में आया था। किसमें? जो यमन राजदूत था वो शुंग शासक नागभद्र के दरबार में आया था, जिसका जिक्र हमें कहां मिलता है? बेसन नगर गरुड़ स्तंभ में या बेसन नगर अभिलेख मिलता है, जिसे हेलियोरस। तो यहां पर आप चाहे देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, यहां पर आपको ये मिल जाएगा, ये E-Learning With Durgesh नोट्स में। अगला है अयोध्या अभिलेख। अगला क्या है? अयोध्या अभिलेख। अयोध्या अभिलेख के बारे में देखिए बहुत सारे लोग प्रश्न पूछते हैं और जानते भी हैं, अयोध्या काफी चर्चा में भी रहा है। धनदेव पुष्यमित्र शुंग का पुत्र, धनदेव पुष्यमित्र शुंग का पुत्र था। इसके बारे में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा। शुंग द्वारा दो अभिल अश्वमेध यज्ञ करवाने की जानकारी मिलती है। माने शुंग के द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ करवाने की जो जानकारी मिलती है वो अयोध्या के अभिलेख से मिलती है। धनदेव पुष्यमित्र शुंग का जो पुत्र था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, रख लीजिएगा, परीक्षा में सवाल आते हैं और हो सकता है इस बार पूछ ले। तो शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ कराने का जानकारी मिलती है। अगर सवाल पूछ लिया जाए कि अश्वमेध यज्ञ क्या होता है, अश्वमेध यज्ञ क्या होता है, तो मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, इसका जवाब इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दीजिएगा कि कहां पे, या आपसे अगर यही हम ही पूछ ले कि अश्वमेध यज्ञ क्या होता है, तो जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगला है एरण का अभिलेख। अगला क्या है? एरण अभिलेख, जिसे भानुगुप्त, यह भी मध्य प्रदेश में, कहां पर है? ये मध्य प्रदेश में है। एरण अभिलेख भानुगुप्त का है। पहली बार सती प्रथा का उल्लेख मिलता है, माने पहली बार सती प्रथा का जो उल्लेख है एरण अभिलेख में मिलता है, जो भानुगुप्त मध्य प्रदेश।
अगला है भीतर गांव, जो गाजीपुर में है। भीतर गांव स्कंदगुप्त का अभिलेख उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में है जी। स्कंदगुप्त व हुणों के भयंकर युद्ध का वर्णन, माने स्कंदगुप्त और हुणों के आपस में आक्रमण का या युद्ध का जो वर्णन मिलता है वो भीतर गांव गाजीपुर उत्तर प्रदेश स्कंदगुप्त के अभिलेख में मिलता है। अगला है देवपाड़ा अभिलेख। कौन सा है? देवपाड़ा अभिलेख। ये विजय सेन से संबंधित है। किससे? विजय सेन, पश्चिम बंगाल। फिर अगला है उत्तर मेरूर, उत्तर मेरूर जो परांतक प्रथम, जिसमें स्थानीय स्वशासन का पहला साक्ष्य मिलता है। ये कई परीक्षाएं पूछ लेता है कि अस्थायी स्वशासन पंचायती राज व्यवस्था का पहला साक्ष्य कहां मिलता है? उत्तर मेरूर के अभिलेख मिलता है परांतक प्रथम के। तो ये इंपॉर्टेंट था। अब यहां पर हम लोग अभिलेख को पढ़ लिए। अगर आप चाहें तो अभिलेख से जुड़े हुए सारे साक्ष्य को आप यहाँ पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, जो परीक्षा के लिए आपके लिए काफी उपयोगी और महत्वपूर्ण है। अब हम लोग और आगे बढ़ते हैं और आपके साथ इस सेशन में आगे जो आपके आता है प्रमुख रचनाएं, यहाँ से भी परीक्षा में खूब सारे सवाल पूछे जाते हैं, तो हम लोग भी आपके साथ इस सेशन में जुड़े रहेंगे और चाहेंगे कि आप लोग भी हमारे साथ पढ़ते रहे। अब हम जब भी प्रमुख रचनाओं की बात करते हैं तो याद रखिएगा प्राचीन भारत की रचनाओं में परीक्षा में खूब सारे झोला भर भर के सवाल आते हैं, जिसमें पहला है अष्टाध्यायी। पहला हमारा क्या है? अष्टाध्यायी। आपको दिख रहा है? नहीं देखिएगा, मैं हट जा रहा हूं, एक बार स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। अष्टाध्यायी, अष्टाध्यायी जो है ये पाणिनि का, ये किसका है? पाणिनि व्याकरण ग्रंथ है। अष्टाध्यायी किसकी है? पाणिनि का जो क्या है? व्याकरण ग्रंथ है। फिर दूसरा क्या है? महाभाष्य। अष्टाध्यायी किसने लिखा? पाणिनि ने लिखा है। इसमें क्या है? एक व्याकरण ग्रंथ है। अगला है महाभाष्य। महाभाष्य किसने लिखा है? पतंजलि ने। ये किस, ये क्या है? पुष्यमित्र शुंग के है शासनकाल के बारे में। अगला है मुद्रा राक्षस, जो विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया। इसमें मौर्यकालीन या चाणक्य की नीतियों का जो वर्णन है वो मुद्रा राक्षस से मिलता है, जिसे विशाख, विशाखा दत्त ने लिखा था। अगला है परिशिष्ट पर, बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये सीरीज, आप इसे लिख सकते हैं, रट सकते हैं, याद कर सकते हैं। और इसकी नोट्स के लिए E-Learning With Durgesh में अगर ठीक है, नहीं तो E-Learning With Durgesh ऑफिस के नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके आप जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि मेरे द्वारा क्लासेस तो निःशुल्क है, लेकिन अगर आप नोट संबंधी जानकारी चाहिए तो यहाँ से आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा परिशिष्ट पर में क्या है, जो परिशिष्ट पर्व है हेमचंद, हेमचंद्र या हेमचंदो द्वारा लिखा गया है। ये मौर्य काल की शासन व्यवस्था में सबसे ज्यादा चंद्रगुप्त पर प्रकाश डालता है। किस पे? चंद्रगुप्त, मौर्यकालीन चंद्रगुप्त पर प्रकाश डालता है। परिशिष्ट पर्व किसकी ने रचना की? हेमचंद या हेमचंदू ने। अगला है आदि पुराण, बहुत इंपॉर्टेंट पूछा था आदि पुराण। तो आदि पुराण जिन सेन के द्वारा लिखा गया, किसके द्वारा? जिन सेन के द्वारा लिखा गया है। इसमें अमोघ वर्ष राष्ट्रकूटों के बारे में, क्या इसमें अमोघ वर्ष के बारे में, कहा राष्ट्रकूट के बारे में है। अगला है आपका उत्तर पुराण, ये क्या है? गुणभद्र के द्वारा लिखा गया है। फिर अगला क्या है? कथित सागर। कथित सागर किसके द्वारा? सोमवेद, ये मौर्यकालीन का वर्णन इसमें। अगला है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र को किसने लिखा है? कौटिल्य, उनके उपनाम थे विष्णुगुप्त, चाणक्य। ये पहला राजनीतिक ग्रंथ था। प्राचीन भारत के इतिहास का सबसे पहला जो राजनीतिक ग्रंथ था वो अर्थशास्त्र था। ये इसमें अर्थव्यवस्था नहीं थी, वास्तव में इसका नाम बेशक अर्थशास्त्र था, लेकिन इसमें जो था वो क्या था? राजनीतिक ग्रंथ था। अगला आपके सामने कौन है? नीति शास्त्र। ये कामदक का है। नीति शास्त्र किसका? कामदक का। गुप्तकालीन राजतंत्र का इसमें वर्णन मिलता है। अगला है मालविकार मित्रम। अगला जो क्या है आपके सामने? मालविकाग्नि मित्र। ये कालिदास की रचना है जिसमें शुंग वंश और मलिविका अग्निमित्र की बारे में है और समुद्रगुप्त के बारे में इन्हीं की एक रचना है रघुवंशम। तो दोनों देख लेते हैं। यहाँ देखिए उसका जिक्र भी आपके सामने मिल जाएगा, शायद आपको भी दिख जाए और आपको समझ में आ जाए। ध्यान से देखिएगा, यहां पर देखिएगा, देखिए मालविकाग्निमित्रम मित्र और रघुवंशम, ये कालिदास की रचना है, बहुत ज्यादा परीक्षा में पूछा जाता है, इसलिए आप इसे रट लीजिएगा। इसमें शुंग वंश जिसमें मालविका और अग्निमित्रम के बारे में है और समुद्रगुप्त, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों परीक्षा में खूब झोला भर भर के आते हैं, इसलिए आप इसे लिख लीजिए, पढ़ लीजिए और समझ लीजिए। अगला जो आपके सामने है वो कई बार परीक्षा में पूछा है मच्छिकट्टम। ये शूद्रक का बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो परीक्षा में खूब पूछा जाता है, ये गुप्तकालीन समाज के बारे में इसमें है। अगला दस कुमार क्या है? दस कुमार चरित्र। दस कुमार चरित्र क्या है? डांडी द्वारा लिखा गया है, दंडी द्वारा लिखा गया है। ये भी गुप्तकालीन समाज के बारे में वर्णन करता है। क्या यहां तक किसी के मन में कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं, जो लोग भी वीडियो को लाइव देख रहे हैं। ये वीडियो फेसबुक पर, यूट्यूब पर आप सभी के लिए लाइव है और हम चाहते हैं इस तरह के सेशन को आप लोग पढ़ें, समझें और जहां तक समझ में ना आए आप हमसे पूछ सकते हैं। तो हम लोगों ने देखा कि दस कुमार चरित की डांडी ये गुप्तकालीन समाज के बारे में। अगला है हर्षचरित। हर्षचरित की रचना क्या है? बाणभट्ट हर्ष की उपलब्धियों के बारे में है। हर्षचरित क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है, रख लीजिएगा सभी लोग, जितने भी लोग इस सेशन को पढ़ रहे हैं। हर्षचरित, तो जो हर्षचरित है ये बाणभट्ट की रचना है हर्ष की उपलब्धियों के बारे में। किसके बारे में? हर्ष की उपलब्धियों के बारे में आप लोग लिख लीजिएगा, क्योंकि कैमरा आपके सामने, मतलब मैं मेरी क्लास में आप ही हैं, क्योंकि कैमरा तो सामने ही होता है। अगला है विक्रम, विक्रमादेवाचरित। तो विक्रमादेव चरित जो है यह विल्हड़ की रचना किसकी है? एक विल्हड़ की रचना है जिसके अंदर चालुक्य नरेश विक्रमादित्य की उपलब्धियों के बारे में वर्णन है। अब देखिए एक है आपका पृथ्वीराज विजय, ये जयानक के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा? जयानक। दूसरा है पृथ्वीराज रासो, ये किसके द्वारा? चंदबरदाई के द्वारा। बहुत ज्यादा परीक्षा में पूछा जाता है कि पृथ्वीराज विजय जयानक ने लिखा है और पृथ्वीराज रासो चंदबरदाई ने लिखा है, और दोनों में पृथ्वीराज चौहान की उपलब्धियों का वर्णन है। क्या है? दोनों में पृथ्वीराज चौहान के उपलब्धियों का वर्णन है। अगला है आपका राज तरंगिणी। राज तरंगिणी कल्हण की रचना जो बहुत ज्यादा परीक्षा पूछी जाती है। किसकी रचना है? कल्हण की रचना है राज तरंगिणी, जो कश्मीर के राजवंश मतलब कश्मीर की झलक आपको किसमें दिखती है? राज तरंगिणी में दिखती है।
अगला है गार्गी संहिता। गार्गी संहिता किसकी रचना है? गार्गी की। इसमें यमन आक्रमण का उल्लेख मिलता है। इसमें क्या मिलता है? यमन आक्रमण का उल्लेख मिलता है। आगे अगर हम देखेंगे तो क्या है? दिव्या, दिव्यावादन। अगला क्या है? दिव्यावादन। ये चौरासी हजार स्तूपों को तोड़ने वाला बताया जाता है शुंग द्वारा। मतलब अगर हम बात करें तो जो दिव्यावादन है ये शुंग द्वारा अशोक के चौरासी हजार स्तूपों को तोड़ने वाला बताता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, दिव्यावादन पूछा जाता है। ठीक, किसकी रचना है ये आप लोग कमेंट करिएगा और जवाब दीजिएगा। अगला है गाथा सप्तशती। गाथा सप्तशती किसकी रचना है? हॉल की। बृहद कथा गुणायन की। कामसूत्र बहुत ज्यादा पूछा था, कामसूत्र रट लीजिएगा। वात्सायन की है। किसकी है? वात्स्यायन की है, जिसमें बेगार प्रथा का उल्लेख, इसमें क्या है? बेगार प्रथा का उल्लेख है। वात्स्यायन का रचना बहुत ज्यादा पूछता है। अगला है नाट्य शास्त्र, ये भरत, इसकी रचना किसने की, किसने लिखा है? भरत ने लिखा है। इसमें नृत्य शास्त्र की सबसे प्राचीन पुस्तक नाट्य शास्त्र मानी जाती है, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी होगा। कई बार आप लोगों ने इस तथ्य को पढ़ा होगा और इस तथ्य को कहीं ना कहीं जरूर से आपने सुना होगा। फिर एक इंपॉर्टेंट है आपके लिए बुद्ध चरित। बुद्ध चरित क्या है? ये बुद्ध चरित और सौंदरा, सौंदरानंद, माने बुद्ध चरित और सौंदरानंद, ये दोनों अश्वघोष की रचना है। किसकी रचना है? अश्वघोष की, जिसमें हम देखेंगे बौद्धों की रामायण क्या है। अगर बुद्ध चरित की बात करें तो क्या है? बौद्धों की रामायण कही जाती है, जो परीक्षा में सीधे सीधे पूछ ली जाती है। अगला है रामचरित। रामचरित किसकी है? ये संध्याकरण नंदी की है। संध्याकरण नंदी की ये परीक्षा में पूछ लिया जाता है, शायद आपको साफ दिख रहा होगा। क्या है? रामचरित, मानस नहीं, केवल रामचरित है, जो संध्याकर नंदी की रचना है, जिसमें रामपाल बंगाल की जीवन गाथा भी है। अगला है स्वपन वास दत्तम। क्या है? स्वपन वास दत्तम, ये भास की रचना है, जिसमें वासदत्ता का प्रेम संबंध राजकुमार उदय के साथ, उदयन के साथ था। तो ये इंपॉर्टेंट प्रमुख ऐसी रचनाएं थी जो परीक्षा में पूछ ली जाती हैं। आप इनकी स्क्रीनशॉट कर ले, आप इसे पढ़ ले, क्योंकि ये रिवीजन सीरीज, मैराथन सीरीज है। हम उन तथ्यों को ही लेकर आ रहे हैं जहां से परीक्षा में खूब सारे बार बार सवाल भी पूछ ले जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को खूब ज्यादा शेयर जरूर करिएगा, अपने सभी मित्रों को साझा जरूर करिएगा। अब हम बढ़ते हैं प्रमुख विदेशी यात्री। अगला हमारे सामने है प्रमुख विदेशी यात्री। अब ये भी आ, की पॉइंट है, यहाँ से भी परीक्षा में खूब सारे सवाल आते हैं। तो जब सवाल आते हैं तो हम लोग को पढ़ने में भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं या जो लोग इस वीडियो को हमारे साथ पढ़ पा रहे हैं। तो भैया जी आप लोग भी इसमें लग जाइए और अपना बेस्ट और बेहतर देते रहिएगा।
ठीक है, चलिए अब हम लोग और आगे चलते हैं, क्योंकि हमें लग रहा है कि आप लोग जो लोग भी वीडियो को पढ़ रहे हैं या देख रहे हैं उनके लिए ये सेशन काफी अहम और महत्वपूर्ण हो सकता है। जब भी हमारे मन में विदेशी यात्री आता है, मतलब ऐसे, क्योंकि ये साहित्यिक स्रोत है हमारे इतिहास को जानने का, क्योंकि जो भी कोई यात्री आता है तो जैसे अगर मान लीजिए सपोज that आप जन जौनपुर घूमने आ रहे हैं, तो जब लिखेंगे तो जो आप देखेंगे उस समय की तत्कालीन स्थिति उसी का वर्णन करेंगे। इसलिए इतिहास को जानने के लिए भी हम साहित्यिक स्रोत में विदेशी यात्री के विवरण को भी पढ़ रहे थे। कई बार क्या होता है, देशी जो यात्री होते हैं, जो लोकल यात्री मतलब जो लोकल साहित्य होते हैं, वो कहीं ऐसा लगता है कि कहीं राजा के कहीं राजकवि तो नहीं थे, या उन्हें राज्य कवि के रूप में अपनी साहित्य को तो नहीं लिखना, अपनी रचना को तो नहीं लिखा। इसलिए कई बार माना जाता है विदेशी यात्री जो आते हैं जैसा देखते हैं वैसा ही लिखते हैं। तो यूनान और रोम के लेखक के बारे में अगर हम लोग पहले पढ़ेंगे, यूनान और रोम के लेखक, यूनान और रोम के लेखक में सबसे जो महत्वपूर्ण है वो हेरोडोटस आते हैं। कौन आते हैं? हेरोडोटस व टीसीएस आते हैं। माने यूनान और रोम के लेखक में बहुत इंपॉर्टेंट है। और हेरोडोटस को ही इतिहास का पिता कहा जाता है। हेरोडोटस को क्या कहा जाता है? इतिहास का जनक, इतिहास का पिता कहा जाता है। और सबसे सर्वाधिक जो प्राचीन यही लेखक थे, कौन कौन? हेरोडोटस और टीसीएस। शायद आपको यहाँ पर इस नोट्स में भी आपको पढ़ने और देखने को मिल जाएगा। अगला जो आपके है निराकस और अग्निसक्रिटस और अस्टिलोबुलस। यहाँ पे देखेंगे निराकस, अनेक्सिटिसस और अस्टोबुलस। तो ये जो तीनों थे ये कौन थे? सिकंदर के साथ, सिकंदर के साथ ही भारत आए थे। निजाकस थे और आने सिक्रिटस है और आस्टोबुलस है। ठीक है, फिर ये किसके साथ आए थे? ये सिकंदर के साथ आए थे। एक और महत्वपूर्ण यात्री है जो परीक्षा में खूब पूछे जाते हैं यूनान और रोम के लेखकों में, वो है मेगास्थनीज। मेगास्थनीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये इनकी जो रचना है जो परीक्षा में पूछी जाती है इंडिका, इनकी प्रमुख रचना का नाम क्या है? इंडिका। बहुत इंपॉर्टेंट है, खूब परीक्षा में पूछी जाती है। और ये चंद्रगुप्त मौर्य किसके बारे में है? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में इसमें मिल जाता है हमें पढ़ने को। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य की राजनीतिक घटनाओं का क्रम, समसामयिकी का एक सीधा विवरण मिलता है, एक ऐसा विवरण मिलता है जिसमें सब कुछ पढ़ने को मिलता है। माने चंद्रगुप्त के बारे में अगर आपको जानना है तो इंडिका को पढ़ लीजिए, समझ में आ जाएगा। ठीक, फिर एक है अच्छा पेरियल्स ऑफ the परिधनम सी। अब इसमें भी देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट थी। अब जैसे प्लिनी, नेचुरल हिस्ट्री इनकी रचना है, भारत रोम व्यापार के बारे में देखिए यहां पर है प्लिनी। टालमी बहुत ज्यादा पूछा जाता है, भारत का भूगोल, भारत का भूगोल, कई बार भारत के भूगोल जनक की बात की जाए तो टालमी नाम आ जाता है। तो भारत का भूगोल इनकी रचना थी, इस इनकी पुस्तक क्या थी? भूगोल की पुस्तक थी। किसकी? भूगोल की। तो ये प्रमुख इतिहास आ, जानने के जो विदेशी यात्री थे उनके स्रोत थे वो यूनान और रोम के लेखक। आप इसकी स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। आगे अगर हम लोग बढ़ेंगे चीनी यात्री, अगला जो है आपके सामने क्या है, चीनी यात्री। चीनी यात्री में दो बहुत ही प्रसिद्ध हैं जो परीक्षा में पूछे जाते हैं, एक फाह्यान, दूसरा ह्वेनसांग। खूब ज्यादा पूछे जाते हैं परीक्षा में, एकदम रट के रखिएगा सभी लोग। अगर हम बात करें फाह्यान के बारे में, किसके बारे में, फाह्यान, तो इनकी जो रचना है फायू की, बहुत ज्यादा परीक्षा में फायू की, ये पांचवी सदी की चौदह वर्ष तक ये भारत में रहे हैं। और किसके समय आए थे, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आए थे। कब से कब, तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह। ये बहुत इंपॉर्टेंट पूरा की पॉइंट है, इसलिए मैं कहूंगा ये नोट्स की स्क्रीनशॉट अपने पास रख लीजिएगा। परीक्षा में अगर आप चाहते हैं कि खूब बढ़िया बेहतर अंक अर्जित करना है तो ये नोट शायद आपके बहुत काम आ सकती है। ठीक है, अब ह्वेनसांग, ह्वेनसांग की बात करें तो सीयू की इनकी प्रमुख रचना है। सीयू की सातवीं शताब्दी में भारत में आए थे, सोलह वर्ष तक रहे थे और किसके समय आए थे, हर्षवर्धन के समय आए थे। अब जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं एक बार कमेंट करके बताइएगा क्या आप लोग को जो चीनी यात्री थे उनके बारे में पढ़ लिया, समझ लिया। अगर फिर भी आपके मन में कोई प्रश्न कोई डाउट हो तो आप हमसे बेहिचक पूछ सकते हैं, जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं बेहिचक, क्योंकि हम चाहते हैं आप सिलेक्शन के लेकर पढ़ रहे हैं चीजों को, तथ्यों को, तो इसे नोट डाउन करना आप सभी के लिए बेहद जरूरी है। जो लोग भी पढ़ रहे हैं बताइए सब लोग फटाफट कमेंट करके, बताइए सब लोग फटाफट कमेंट करके। आगे चलें, तैयार हैं आप लोग? चलिए आगे अगर हम देखेंगे तो अगला जो है आपके लिए अरब, देखिए इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगला है अरब यात्री। अरब यात्री में जो हमें पढ़ना है सुलेमान। सुलेमान पर्वत श्रेणी भी है और यहां भी पढ़ने को मिल रहा है सुलेमान। ये नौवीं सदी पाल और प्रतिहार राजा के बारे में लिखते हैं अरब यात्री। अरब यात्री तीन प्रमुख जो परीक्षा में पूछ ले जाते हैं, सुलेमान है, अलमसूदी है, अबू रिहान जिसे अलबरूनी कहते हैं। तो सुलेमान नौवीं सदी में आए थे, पाल और प्रतिहार राजाओं के बारे में इनका वर्णन है। अल-मसूदी ये नौ सौ इकतालीस से लेकर नौ सौ चालीस में दो साल तक थे, ये राष्ट्रकूट राजाओं के बारे में लिखते हैं। किसके बारे में? राष्ट्रकूट राजाओं के बारे में। अब अलबरूनी जिसे अबू रिहान कहते हैं, परीक्षा में पूछे जाते हैं, ये महमूद गजनवी के समकालीन थे। तहकीक हिंद इनकी प्रसिद्ध पुस्तक था जिसे किताबुल हिंद भी कहते हैं, जो परीक्षा में खूब ज्यादा पूछी जाती है, इसलिए इसको रटना आपके लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, अगर आप लिख रहे हैं तो लिख लीजिएगा, नोट्स बना रहे हैं तो आपके लिए बहुत अहम और इंपॉर्टेंट है। एक और है यूरोपीय यात्री। अब क्या आते हैं यूरोपीय यात्री, इसमें दो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक है आपके मार्को पोलो, दूसरे है Vasco da Gama. Marco Polo क्या है, तेरहवीं सदी, कब तेरहवीं सदी में आते हैं, पांड्य राज्य का वर्णन है। कहां पे है, किसका, पांड्य राज्य का वर्णन है। दूसरा है वास्को डी गामा, ये चौदह सौ अट्ठानवे में भारत आते हैं, समुद्री मार्ग से प्रथम खोज, माने समुद्री मार्ग से भारत की खोज करते हैं ये, क्योंकि भारत पहुंचने के लिए समुद्री मार्ग का रास्ता क्या है वो हमें कहां से मिलता है, तो वो हमें इनसे ही प्राप्त होता है या हमें वास्को डी गामा से ही मिलता है। ठीक, चलिए अब हम और आगे चलते हैं।
अगला है सिक्कों का इतिहास। सिक्कों का इतिहास बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी परीक्षा में खूब सारे सवाल झोला भर भर के आते हैं। अब सिक्कों के इतिहास की जब हम बात करते हैं, इसमें जो सबसे पहले आते हैं आहत के सिक्के। किसके सिक्के आते हैं? आहत के सिक्के आते हैं। आहत के सिक्के की हम बात करें तो इसमें दो तरह के हैं, महाजनपद काल के चांदी से निर्मित। मैंने आहत के सिक्के जो थे वो किस काल, महाजनपद काल में आए थे और चांदी से निर्मित थे। अब यहाँ पे अगर मौर्य काल की बात करें तो मौर्य काल में बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो मौर्य काल में सिक्के कैसे थे, तो मौर्य काल में पण और करसापण दो तरह के चांदी के सिक्के थे। कौन थे? पण थे और करसापण थे। किसके थे? चांदी के थे। सॉरी, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा आप लोग, यहाँ पे था पण, देखिए यहाँ पे लिखा है पण, और दूसरा का था करसापण, ये चांदी के थे। कैसी थी? चांदी के थे। फिर दूसरा जो था आपका निष्क और सुरवस था, निष्क था और सुवर्ण था, निष्क और सुवर्ण, ये सोना का था। अब ये गले का आभूषण, ऋग्वैदिक काल में ये क्या था? गले का आभूषण भी था, ठीक है। फिर क्या था आपके लिए अगला जो था मासक था, काकनी और मासक, ये किसके थे? तांबे के थे। तो यहाँ पर हम देखिए तो हमें मौर्यकालीन तीन प्रकार सिक्के मिलते, चांदी, सोना, तांबा। चांदी को जो थे पण और कारसापण कहते थे चांदी के सिक्के को। निष्क और सुवर्ण जो था सोने का था, और जो यहाँ पर मासक और काकनी था वो तांबा का था। लिख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, बहुत ज्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला सवाल वन लाइनर पूछा जाता है, सर्वप्रथम सोने के सिक्के को जारी किसने किया था? तो सबसे पहले सोने के जो सिक्के थे वो यवनों के द्वारा जारी किया गया। किसके द्वारा? यवनों के द्वारा, जो खूब ज्यादा आपकी परीक्षा में पूछ ली जाती है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अगला है चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय तो शकों को पराजित कर चांदी के सिक्के जारी किया था, जिसे हम रूपक कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहां पर इंपॉर्टेंट है कि चंद्रगुप्त द्वितीय जो थे शकों को पराजित करके चांदी के सिक्के जारी किया था, जो क्या था? रूपक था। क्या था? रूपक था। खूब परीक्षा में ये पूछे जाते हैं। अगला था यहाँ पे, अगला जो आपके सामने है वो दिरहम है। दिरहम से भी परीक्षा में खूब सारे सवाल आपके लिए आते हैं। अब आइए हम दिरहम के बारे में पढ़ लेते हैं। दिरहम क्या था? ये अरबों का प्रचलित सिक्का था। दिरहम क्या था? अरबों द्वारा चलाया गया सिक्का था। किसके द्वारा? अरबों द्वारा चलाया गया सिक्का था। फिर अगला है टका और जीतल, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इल्तुतमिश के समय चलता था, बहुत ज्यादा पूछा जाता है परीक्षा में। टका था, ये शुद्ध चांदी का जो सिक्का था उसे टका कहते थे, और शुद्ध तांबे के सिक्के को हम क्या कहते थे? जीतल कहते थे, ठीक है। तांबे का जीतल और चांदी का टका इल्तुतमिश के, या यूं कह सकते हैं मध्य भारत में, मध्यकालीन भारत के इतिहास में देखा जाए, सल्तनत का इतिहास में या गुलाम वंश में ये पूछे जाते हैं परीक्षाओं में, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ ले गए, चांदी का टका और तांबे का जीतल। अगला है दिनार और अदली। दिनार अदली क्या है? ये मोहम्मद बिन तुगलक के समय, मोहम्मद बिन तुगलक के समय दिनार सोने के सिक्के को दिनार कहते थे, और अदली जो था चांदी के सिक्के को अदली मोहम्मद बिन तुगलक के समय में। अगला जो है फिरोज शाह तुगलक के समय जो सिक्के चलते थे, फिरोज शाह तुगलक के समय जो सिक्के चलते थे उसमें सासगनी चांदी का सिक्का और आधा जीतल का पचास परसेंट होता था। विख, ये जीतल जिसमें पच्चीस परसेंट होता था, विख में क्या होता था? जीतल पच्चीस परसेंट होता था, आधा में जीतल पचास परसेंट होता था, और ससगनी क्या था? चांदी का सिक्का था। किसके समय? फिरोज शाह तुगलक के समय, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप चाहे तो लिख सकते हैं, ये सिक्कों का इतिहास था। अगर हम बात करेंगे अब यहां पर अगला है आर्द्र सातवाहन शीशे के सिक्के चलाया किसने? पोटीन ने। एक सवाल पूछ लेता है परीक्षा में कि शीशे का सिक्का किसने चलवाया, तो सातवाहन वंश ने चलवाया था। सातवाहन वंश के किस शासक ने? तो पोटीन ने। लिख लीजिएगा यहां पर नोट्स में है किसने चलवाया था, पोटीन ने। रट लीजिएगा, खूब परीक्षा में पूछा जाता है। अगला आपके सामने है, कह रहा है कि कनिष्क समय, तो सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के किसके समय चलाए गए थे? कनिष्क समय। और शासक कौन था? सतमान। शासक कौन था? सतमान। परीक्षा में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आगे हम देखेंगे सिगलोई। सिगलोई के बारे में अगर हम लोग देखें तो एक कॉन्सेप्ट समझ में आता है सिगलोई का। चांदी से निर्मित सिक्का सिगलोई था। भारत में प्रचलित पहला सिक्का, पहला फारसी सिक्का जो था वो सिगलोई था। माने भारत में फारसी सिक्का, मतलब भारत में प्रचलित पहला फारसी सिक्का जो था वो सिगलोई था। और ये किसका बना था? चांदी का था। किसका था? ये चांदी का बना सिक्का था। किसका था? चांदी का बना सिक्का था। फिर हम देखेंगे गुप्त काल। क्या देखेंगे? गुप्त काल। सर्वाधिक मात्रा में सोने के सिक्के जारी हुए, माने गुप्त काल में सबसे ज्यादा सोने के सिक्के क्या हुए थे? जारी हुए थे, सबसे ज्यादा, जो परीक्षा में पूछा जाता है। अब कौन से सिक्के थे? दिनार। कौन सिक्के थे? दिनार। तो यहां पे देखिए कनिष्क समय जो सोने के सिक्के हुए उसका नाम सतमान था, और जो आ, शीशे के सिक्के चलावार था वो पोटीन नाम था। तो ये भी परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं परीक्षाओं में। अब हमने देखा कि गुप्त काल में सर्वाधिक मात्रा में सोने के सिक्के जारी हुए थे जिसका नाम दिनार है। अब ट्रम्प है, माने चांदी के सिक्के को ट्रम्प कहते थे। किसके समय? मिहिर भोज के समय। किसके समय? मिहिर भोज के समय। फिर था कासू, सोने के सिक्के चोल के समय में कासू चले थे। किसके सिक्के थे ये? सोने के सिक्के थे। किसके सिक्के ये? सोने के सिक्के थे। फिर आगे हम देखेंगे सिक्कों पर खलीफा का नाम खुदवाने वाला फिरोज शाह तुगलक था। माने सिक्कों पर खलीफा का नाम खुदवाने वाला जो शासक था फिरोज शाह तुगलक था। फिर अगला, विश्व में पहला सिक्का, विश्व में पहला सिक्का सिलगोई चांदी फारसी ने चलाया था। पूरे दुनिया में पहला जो सिक्का चला था वो किसने चलवाया था? फारसियों ने, सिलगोई चांदी का। अब सिक्कों पर राम सीता का अंकन अकबर के समय हुई थी। सिक्कों पर राम सीता का जो अंकन था वो किसके समय हुआ था? वो अकबर के समय हुआ था। यह परीक्षा में पूछा जाता है। ठीक है, राम और सीता का अंकन अकबर के समय। अगला है सिक्कों पर लक्ष्मी माता का अंकन किसने करवाया था? मोहम्मद गोरी ने करवाया था। किसने करवाया था? मोहम्मद गोरी ने करवाया था। चमड़े का सिक्का, चमड़े का सिक्का किसके द्वारा चला गया था? हुमायूं के द्वारा, चौसा के युद्ध में पंद्रह सौ उनतालीस निजाम और भिस्ती में। तो चमड़े के सिक्का में क्या दिक्कत थी पता है आपको? कुत्ते बिल्ली खा जाते थे, ज्यादा बारिश होती तो फूलने लगता था।
तो कहीं ना कहीं फफूंदी लग जाती थी। तो ये चमड़े का सिक्का हुमायूं ने चलवाया था चौसा के तो पंद्रह सौ उनतालीस निजामु भिस्ती में, जब क्योंकि निजाम भिस्ती ने क्या की थी, जान बचाई थी। निजाम भिस्ती ने क्या की थी, जान बचाई थी। तो अब हम लोग देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिकों को कि कुछ विदेशी यात्री, अच्छा विदेशी यात्रियों को डेट बार देखेंगे, हो सकता है यहाँ से आपके परीक्षाओं में सवाल बन जाए। तो जो लोग वीडियो को देख रहे हैं एक बार ध्यान से देखें, समझे और कुछ चीजें समझ में ना आए तो हमसे भी जरूर पूछेंगे। जो लोग भी वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ तक कोई डाउट, किसी को कोई समस्या, कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं सभी लोग। चलिए अब हम यहाँ पे देखेंगे, एक तरफ यहाँ पे डेट है, हाँ सॉरी, यहाँ पर क्या है आपका, एक तरफ आपका डेट है, नाम, यात्री का नाम, यूं कह सकते हैं यात्री का नाम है, देश, व्यक्ति का, राज्य, शासक। तो विदेशी यात्री डेट वाइज। तो सबसे पहला नाम मार्को पोलो, इटली का आता है, पांड्य के समय। कहां से ये, अगर शासनकाल देखा जाए बारह सौ अट्ठासी से बानवे, फिर तेरह सौ तैंतीस से तेरह सौ बयालीस तक इब्न बतूता पूछा जाता है। इब्न बतूता जो था ये कहाँ का निवासी था, कहाँ का यात्री था, मार्को पोलो का था। कहाँ का था, मार्को पोलो का, आ सॉरी मोरक्को का, सॉरी मोरक्को, मार्को पोलो नहीं मोरक्को का था। मार्को पोलो तो व्यक्ति का नाम था, आगे हम लोग उसके बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इब्न बतूता कहाँ का, मोरक्को का था, और किसके समय आया था, मोहम्मद बिन तुगलक के समय आया था, ठीक है। किसके समय आया था, मोहम्मद बिन तुगलक के समय। आगे जब पढ़ेंगे तो बताएंगे काजी कैसे बना था, फिर इस मुकदमा भी चल गया था, तो एक लंबी कहानी इसकी। तो जब हम लोग इतिहास की सीरीज पढ़ेंगे तो वहां पर इसको भी पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो हम लोगों ने देख लिया इब्न बतूता मोरक्को का मोहम्मद बिन तुगलक के समय आया था। फिर निकोलो कोंटी, निकोलो कोंटी ये चौदह सौ बीस से बाईस तक इटली का था, और देवराय प्रथम के समय, किसके समय, देवराय प्रथम के समय आए थे। और अब्दुल रज्जाक, अब्दुल रज्जाक ईरान से, माने निकोली जो निकोली कोंटी और अब्दुल रज्जाक ये दोनों भारत में आए थे, लेकिन दोनों बस इतना अंतर था कि निकोलो, निकोली कोंटी इटली का जो था देवराय प्रथम के समय आया था, वहीं अब्दुल रज्जाक ईरान का जो था वो देवराय द्वितीय के दरबार में आया था। ये दोनों संगम वंश से संबंधित है, ठीक है, संगम वंश से संबंधित है। अगला है आपके सामने बारबोसा, पुर्तगाली, ये पंद्रह सोलह से अठारह में था, कृष्णदेवराय प्रथम के समय। फिर अगला है डोमियो, डोमिंगो पायस, ये पुर्तगाली था, कृष्णदेव राय के समय भी ये भी आया था। और अगला था नुनीज पुर्तगाली, ये किसके, अच्युत देवराय के समय आया था। तो ये तीनों के स्क्रीनशॉट आप चाहें तो कर ले, वैसे आपकी मर्जी, ये परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला जो है आपके लिए देखते हैं वो किस प्रकार से इंपॉर्टेंट है, कहां से आप लोग को पढ़ना है। चलिए, हमने देखा कि अच्छा ये हो गया तो पुर्तगाली द्वारा प्रथा के समय था, अच्छा ये भी हो गया। एंथोनी मासेराट, ये पुर्तगाल के थे, अकबर के समय आए थे। अकबर के समय और भी आए थे कौन? राल्फ फिच इंग्लैंड के, कब? अकबर के समय पंद्रह सौ पचासी से इक्यानवे। कैप्टन हॉकिंस बहुत ज्यादा पूछा था, इंग्लैंड के थे, जहांगीर के समय आए थे सोलह सौ आठ से तेरह तक। सर थॉमस रो इंग्लैंड के थे, क्रम पूछ लेता है तो सोलह सौ पंद्रह से सोलह सौ उन्नीस तक सर थॉमस रो इंग्लैंड के थे, जहांगीर के समय आए थे। सोलह सौ तीस चौंतीस में पीटर मुंडी इटली का था, जो शाहजहां के शासनकाल में आया था। चौदह सौ इकतालीस सैंतालीस सत्तासी तक माने ट्रेविनियर ये फ्रेंच का था और शाहजहां के समय आया था। सोलह सौ छप्पन से सत्तासी तक मनुची था इटली का, औरंगजेब के समय आया था। सोलह सौ अट्ठावन से अड़सठ तक बर्नियर था जो औरंगजेब के समय आया था। तो यहां से इसलिए मैंने आपको बता दिया कि परीक्षा में कई बार कूट द्वारा इनके क्रम पूछे जाते हैं, तो जब भी यहां से आपके क्रम पूछे जाएं तो मुझे नहीं लगता यहां से आपके परीक्षा में एक भी सवाल गलत होंगे। तो ये कहीं कह सकते हैं कि विविध रूप में हम प्राचीन इतिहास की सीरीज को पढ़ने और समझने का पूरा पूरा प्रयास किए, और प्रयास ही नहीं, हम लोगों ने इसे अच्छे से पढ़ा और समझ भी लिया। और हम चाहते हैं कि अब यहाँ तक की सीरीज में अगर कोई दिक्कत, कोई सवाल, कोई प्रश्न आपके मन में आए तो वीडियो में कमेंट सेक्शन में जाइएगा, कमेंट करके पूछेगा। हम नहीं चाहते यहाँ से एक भी टॉपिक गलत हो आपका। जब भी परीक्षा में सवाल है सारे सवाल आप यहाँ से आसानी से कर ले, इससे बाहर आपको पढ़ने को नहीं मिलेगा जितना मैंने आपको पढ़ा दिया। अब हम आगे चलते हैं, ये आपके लिए महत्वपूर्ण था। देखिए मैं, मैं हट जा रहा हूँ, आप इसकी स्क्रीनशॉट जरूर कर लीजिएगा क्योंकि कई बार डेट भी यहाँ से पूछ लिया जाता है। वैसे इसकी पूरी नोट्स आप प्राप्त कर सकते हैं E-Learning With Durgesh की। हो गया, ये पूरी नोट्स मिल जाएगी सभी विषय की, जो परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी। अब हम आ जाते हैं प्राचीन इतिहास की तरफ। आप कहेंगे सर अभी तो हम इतिहास ही पढ़ रहे थे। हाँ, अब हम लोग, मैंने आपको पहले बताया ये एक माइंड मैप कॉन्सेप्ट है जो आपको परीक्षा में ज्यादा ज्यादा पूछनी है। हम अगर इसको देखेंगे तो हमें कुछ चीजें आपके सामने एक डायग्राम के मेथड से दिखेंगी, जिसमें हमको दिख रहा है प्राचीन इतिहास में क्या है, प्राग ऐतिहासिक काल, ये तीन हजार ईसा पूर्व तक है, ठीक है। उसके बाद क्या है, ये प्री हिस्टोरिक है, फिर प्रोटो स्टोरी है, फिर हिस्टोरिक है, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। माने प्राचीन इतिहास को हम लोग तीन भागों में बांटकर पढ़ते हैं, माने प्राग ऐतिहासिक काल, दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरा ऐतिहासिक काल। इन तीनों में अंतर क्या है? शायद आपके मन में ये सवाल आया हो, जैसे मेरे मन में आया कि सर इसमें वास्तव में तीनों में अंतर क्या है। आइए अंतर की बात करते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि प्राग ऐतिहासिक काल क्या है। इसमें लिखने का ज्ञान नहीं था, माने प्राग ऐतिहासिक काल में लेखन शैली नहीं थी, इसमें लिखने का ज्ञान नहीं था, और ये तीन हजार ईसा पूर्व तक था। और इसमें जानकारी जो थी सीमित थी, माने इस समय की जो जानकारी हमें पुरातत्व जो उनके साक्ष्य थे, पुरातात्विक साक्ष्य थे, उसके आधार पर हमें पता चलती है। दूसरी आती है आद्य ऐतिहासिक, माने इसमें लिपि और लेखन था लेकिन हम पढ़ नहीं पाते थे, पढ़ा नहीं जा सकता था, इनकी जो जानकारी थी काफी लिमिटेड थी। इसमें ताम्रपाषाण काल आता है, हड़प्पा सभ्यता आता है, सिंधु घाटी की सभ्यता जो थी वो कौन सी आद्य थी, लेखन था, लिपि था, लिखित साक्ष्य था, लेकिन पढ़ा नहीं जा सका। समझ रहे हैं आप लोग। तीसरा ऐतिहासिक काल, इसमें साहित्यिक और पुरातात्विक दोनों साक्ष्य मिलते हैं। इसमें लिखित और लिपि दोनों मिलते हैं, मतलब लिखित है तो लिपि जरूर होगा, माने लिपि इसकी थी और ये पढ़ा जा सकता था, स्पष्ट जानकारी थी, जिनमें महत्वपूर्ण हमारे महाजनपद काल है। कौन से? महाजनपद काल। तो हम लोगों ने देखा प्रागैतिहासिक काल जिसमें हमें लेखन शैली की जानकारी नहीं थी, हमें केवल इतिहास जानने का जो स्रोत था वो पुरातात्विक स्रोत पर ही आश्रित था। दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल, प्रोटो हिस्टोरिकल एज में अगर हम देखें तो इसमें लिपि लेखन था, लिपि भी था, लिखा भी इतिहास था, लेकिन पढ़ा नहीं जा सका। इसकी जानकारी इसलिए लिमिटेड है। जैसे ताम्रपाषाण काल में जिसमें हड़प्पा सभ्यता आती है, सिंधु घाटी सिंधु सभ्यता आती है। ऐतिहासिक काल जो था इसमें साहित्यिक स्रोत भी थे जो पढ़े जा सकते थे, इसमें लिपि का भी ज्ञान था और पुरातात्विक साक्ष्य भी हमें इसमें मदद करते हैं। इसकी जानकारी स्पष्ट और साफ थी, जिसमें महाजनपद काल, मगध आदि के बारे में हम लोग पढ़ने को मिलता। उसके बाद छठी शताब्दी के बाद आगे ईसा पूर्व के बाद हम लोग चलते हैं। तो अब सबसे पहले जो हम लोग को पढ़ना है वो हमें पढ़ना है प्रागैतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिक एज को पढ़ना है। इसमें क्या है? आरंभ है, इसमें पूरा पाषाण काल है, मध्य पाषाण काल है और नव पाषाण काल है। तीनों लोग को ध्यान से देखना है। क्या मतलब हम सीमित मात्रा में अगर हम बात करें प्रागैतिहासिक काल को तीन भागों में डिवाइड करके पढ़ते हैं, आरंभ से लेकर दस हजार ईसा पूर्व, दस हजार से लेकर छह हजार ईसा पूर्व और छह हजार से लेकर तीन हजार ईसा पूर्व, तीन भागों में ये बांटे गए हैं। अब इसमें सबसे पहला जो हम लोग को पढ़ना है वो पढ़ना है पूरा पाषाण काल। तो पूरा पाषाण काल में क्या-क्या चीजें थी, मैं चाहूंगा उसे आप लोग ध्यान से पढ़िए, देखिए और समझिए। जो लोग भी वीडियो को देख पा रहे हैं या जो लोग भी वीडियो को हमारे साथ समझ पा रहे हैं, अब ध्यान दीजिएगा कि पूरा पाषाण काल में मानव शिकारी थे, रट लीजिएगा। पूरा पाषाण काल में मानव शिकारी था। क्या था? मानव जो था वो शिकारी था। दूसरा क्या था? पाषाण उपकरण, माने पत्थर के उपकरण बनाता था। क्या बनाता था? पत्थर के उपकरण बनाता था। ठीक, किसका बनाता था? पत्थर, पत्थर का उपकरण बनाता था। किस समय की बात हम कर रहे हैं? हम जो बात कर रहे हैं वो पूरा पाषाण काल की बात। मानव शिकारी था, मानव पत्थर के उपकरण बनाता था, पशु पक्षियों का शिकार करता था। क्या करता था? पशु पक्षियों का शिकार करता था। तो जब पशु पक्षी का शिकार करता था तो हमें इसके जो साक्ष्य मिलते हैं जानने को, वो भीमबेटका की गुफा से मिलते हैं। भीमबेटका की जो गुफा है वो मध्य प्रदेश में, कहां पे है? भीमबेटका की गुफा मध्य प्रदेश। ये पूरा नोट्स एक बार आप ले लेंगे, आपको एक ही जगह सब कुछ मिल जाएगा भीमबेटका की गुफा में। अब भीमबेटका गुफा मध्य प्रदेश में है। इनके प्रक्षेपास्त्र क्या थे, इनके अस्त्र क्या थे? अस्त्र की अगर हम बात करें इनके प्रक्षेपास्त्र क्या थे, तो जो जो प्रक्षेपास्त्र इनकी जो तकनीकी थी वो क्या थी? निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल, उच्च पूरा पाषाण काल, ये भी तीन भागों में डिवाइड है। इसको हम और आगे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग फिर से एक बार देखते हैं पूरा पाषाण काल में क्या क्या था। मानव शिकारी था, पत्थर के औजारों का उपयोग करता था, पशुओं का पक्षियों का शिकार करता था, मतलब मानव क्या था? शिकारी था। ठीक है। अब दूसरा है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल में क्या होता है? अब मनुष्य पशुओं को पालना शुरू करता है, माने मनुष्य पशुपालक हो जाता है। अब यहीं पर ये इसका साक्ष्य बागोर मिलते हैं। मैंने मनुष्य पशुपालक था, इसका साक्ष्य हमें राजस्थान के बागोर में सबसे पहले मिलता है। कहां मिलता है? राजस्थान के बागोर में सबसे पहला साक्ष्य मिलता है। युद्ध और आक्रमण, युद्ध और आक्रमण के भी साक्ष्य मिलते हैं। कहां से मिलते हैं? सराय वहर में मिलते हैं, यूपी में सराय वहर में मिलते हैं, युद्ध के साक्ष्य मिलते हैं सबसे पहले जो उत्तर प्रदेश में था। आग का आविष्कार मध्य पाषाण काल में हुआ था। आग का जो आविष्कार हुआ था वो मध्य पाषाण काल में हुआ था। अंत्येष्टि क्रिया, अंत्येष्टि क्रिया समझ रहे हैं ना, अंत्येष्टि क्रिया जिसे कहते हैं अंतिम संस्कार। अब जो है मध्य पाषाण काल में अंतिम संस्कार भी शुरू हो चुका था। और जो आग की खोज, अंत्येष्टि क्रिया, इन दोनों का जो पहला साक्ष्य था ये सराय नहर या सराय वहर, नहर मिलता, सराय नहर उत्तर प्रदेश में वहीं पर मिलते हैं। युद्ध आक्रमण के साथ सराय नहर में मिलते हैं मध्य पाषाण काल में। आग का आविष्कार सबसे पहले सराय नहर में मिलते हैं। अंत्येष्टि क्रिया के जो प्रमाण थे वो भी सबसे पहले कहां मिलते हैं? सराय नहर यूपी मिलते हैं। जबकि पशुपालन के विकास का साक्ष्य बागोर में राजस्थान में मिलता है। तो ये हम लोगों ने पढ़ लिया मध्य पाषाण काल। तीसरा आता है नौ पाषाण काल, 6000 से लेकर 3000, ठीक है। इसमें ताम्र का, इसे हम ताम्र पाषाण काल भी कहने लगते हैं। कारण क्या था ये भी जानते हैं। नौ पाषाण काल में ध्यान दीजिएगा, नौ पाषाण काल जो था, अब इसमें कृषि का विकास हुआ, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसमें क्या होता है? कृषि का विकास। इसमें पहले पूरा पाषाण काल में मानव शिकारी था, मध्य पाषाण काल में पशुपालक था, लेकिन नौ पाषाण काल में अब मानव ने क्या किया? कृषि करना शुरू किया। और जब मानव कृषि करेगा तो उसके से बीज बो दिया, फसल तैयार हो गई तो वहां रहना शुरू करेगा। अब मानव अस्थायी जीवन जीने लगा। मानव क्या था? अस्थायी निवास करने लगा, अस्थायी गांव का विकास करने लगा। कौन मानव? मानव मृदभांडों का निर्माण करने लगा। किसका? मृदभांड बनाने लगा, जिसका सबसे पहला साक्ष्य जो था चौपानी मांडो में मिलता है। अस्थायी गांव का भी विकास और मृदभांड का भी निर्माण कहां मिलता है? चौपानी मांडो में मिलता है, ठीक है। यहाँ पे आपके सामने है, ये इलाहाबाद में है। धातु का प्रयोग मनुष्य शुरू कर दिया। नौ पाषाण काल में मनुष्य क्या था? पत्थर के साथ साथ धातु का प्रयोग किया। पहला धातु मनुष्य क्या था? तांबा था, जिसलिए हम इसे ताम्र पाषाण युग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ताम्र पाषाण युग कहते हैं। मानव द्वारा सबसे पहला जो धातु था वो क्या था? तांबा था, इस्तेमाल किया जाने वाला। अब धार्मिक गतिविधियां नहीं थी, नौ पाषाण काल में धार्मिक गतिविधियां नहीं थी, और पहिए का आविष्कार इसी युग में हुआ था। किसका? नौ पाषाण काल की जो सबसे बड़ी उपलब्धि थी पहिए का आविष्कार। मध्य पाषाण काल में आग का आविष्कार बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप चाहे तो इसको लिख लें या ये पूरी नोट्स आपके सामने है पूरा मैंने बताया ना, ये जो नोट्स है ना इससे आप हल्के मत लीजिएगा, ये हैंड रिटन नोट्स है जो आपकी परीक्षा में बहुत ज्यादा काम आने वाले हैं, और ये मैराथन सीरीज का हिस्सा जो कम से कम आपको रिविजन करा सकती है। ठीक, आगे देखते हैं।
आपके साथ कुछ अन्य तथ्यों को लेकर आते हैं। अब यहाँ पर हमें देखना होगा क्या क्या चीजें आपको पढ़नी और जाननी है। देखिए नोट्स के लिए मैं फिर से नंबर लिख दूं, कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं, इस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। मेरे द्वारा सभी क्लासें निःशुल्क है, ये पूरी नोट्स आपको मिल जाएगी, घर बैठे भी प्राप्त कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, अगर आप चाहते हैं कि एनसीईआरटी की नोट्स छह से लेकर बारह तक हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में, तो छह से लेकर बारह तक की भी सभी नोट्स उपलब्ध है, यहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं। मेरी क्लासें पूरी तरह से निःशुल्क हैं और जब भी मैं पढ़ाता हूँ एज ए गेस्ट के रूप में जो भी प्लेटफॉर्म मुझे मिल गया तो मैं thank you कहना चाहूँगा इस प्लेटफॉर्म का, जिसके माध्यम से मैं अपनी क्लासेज आप तक पहुंचा पाता हूँ। टेलीग्राम भी आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़ सकते हैं और प्ले स्टोर से E-Learning With Durgesh का ऐप भी इंस्टॉल कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, आपके ऊपर है। अब हमें जो पढ़ना है, जो हमें जानना है, जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, उसको हम सबसे पहले जानने का प्रयास करेंगे, पढ़ने का हम लोग प्रयास करेंगे। यहां पर क्या है, पहला देखिए निम्न पूरा पाषाण काल आरंभ से लेकर पचास हजार साल तक है। मध्य पूरा, ये देखिए हम जो पूरा पाषाण काल था उसे तीन भागों में बांटते हैं, निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल, उच्च पूरा पाषाण काल। इसके बारे में भी जब इतिहास पढ़ेंगे तो इसके बारे में हम इसकी अलग से सेपरेट वीडियो जब वैकल्पिक विषय भूगोल में पढ़ेंगे तो वहां पे हम लोग पढ़ लेंगे। वैसे मैराथन सीरीज का हिस्सा है, इसमें आराम से पचास हजार साल को हम निम्न पाषाण काल में बांटते हैं, मध्य पूरा पाषाण काल पचास हजार से चालीस हजार ईसा पूर्व है, उच्च पूरा पाषाण काल चालीस हजार ईसा पूर्व से लेकर दस हजार ईसा पूर्व। अभी तक हम लोग ईसा पूर्व में ही चल रहे हैं। कहाँ चल रहे हैं? ईसा पूर्व में ही चल रहे हैं। अब क्या है, फर्स्ट पुरातात्विक औजार क्या था? पलवरम था। क्या था? पहला जो पुरातात्विक औजार था वो क्या था? पलवरम था, जो तमिलनाडु से मिला था। कहां से मिला था? तमिलनाडु से मिला था। मानव द्वारा प्रारंभिक आवास, मानव का आरंभिक जो आवास था वो आदमगढ़ मिला था। आदमगढ़ मध्य प्रदेश, कहां पे मिला था? आदमगढ़ मध्य प्रदेश में। हाथी का ध्यान दीजिएगा, हाथी का ओल्डेस्ट जीवाश्म माने हाथी का सबसे पुराना जो जीवाश्म था वो कहां मिला था? हथनौरी नौरा में। हथनौरा में हाथी का सबसे पुराना जीवाश्म कहां मिला था? हथनौरा मध्य प्रदेश में मिला था। प्रारंभिक वृक्षारोपण के जो साक्ष्य सांभर झील, कहां पे है? सांभर झील, ठीक है। अब क्या है, माइक्रोलेथ, छोटे उपकरण, हड्डियों की मूर्ति कहां बना था? लोहंद नाला, लोहंद नाला में। तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आप परीक्षा के लिए पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं, और यहां तक आपके लिए महत्वपूर्ण है। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं प्रथम साक्ष्य। क्या क्या प्रथम साक्ष्य मिले थे, ये परीक्षा के लिए उपयोगी शॉर्ट में दिया गया है, की नोट्स है, ठीक है। अब यहाँ पे मातृ देवी की मूर्ति, मातृ देवी की मूर्ति किसकी? मातृ देवी की मूर्ति सबसे पहले कहां मिला था? इमाम गांव महाराष्ट्र में मिला था। सोने की बाली टेक्कल कोट में मिला था, कहां मिला था? टेक्कल कोट में मिला था। हड्डी के औजार, हड्डी के औजार कहां मिले थे? चिरांद मिले थे। कहां मिले थे? चिरांद बिहार में मिला था। कांच की चूड़ियां कहां मिली थी? देख लीजिएगा, ये हस्तिनापुर, हस्तिनापुर उत्तर प्रदेश में कांच की चूड़ियों के प्रथम साक्ष्य हस्तिनापुर उत्तर प्रदेश में मिला था। गर्त आवास बुर्जहोम जम्मू कश्मीर में साक्ष्य मिला था, ठीक है। ताम्र चूड़ियां माने तांबे की चूड़ियां जो थी वो कहां मिला था? जखेड़ा में। कहां पे? जखेड़ा में। चावल का जो पहला साक्ष्य था वो कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश में मिला था। कहां मिला था? कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश में। कहां मिला था? कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश में। सूती कपड़े के साथ नेवासा महाराष्ट्र में मिला था। सूती कपड़े के साथ कहां मिला था? नेवासा महाराष्ट्र में मिला था। कपड़े की छपाई कहां मिला था? अतरंजी खेड़ा में। कहां पे मिला था साक्ष्य? अतरंजी खेड़ा में। फिर है स्त्री पुरुष अंत्येष्टि के जब सबसे पहले साक्ष्य, मैंने महिला पुरुष के अंतिम संस्कार जो साक्ष्य थे कहां मिला था? महदा में, मैदाहा में मिला था, यूपी में। मैदाहा यूपी में महिला पुरुष के अंतिम संस्कार के साक्ष्य मिले थे। इस प्रकार हम लोगों ने प्राचीन भारत के इतिहास सीरीज में काफी महत्वपूर्ण चीजें पढ़ ली हैं। अब अगर आपके मन में कोई प्रश्न, कोई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ठीक है, यहां तक किसी के मन में कोई डाउट हो, कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो पूछ सकते हैं कि मैराथन सीरीज का हिस्सा था जिसमें हम लोग पूरी प्राचीन इतिहास को पढ़ने का प्रयास, समझने का प्रयास हम लोग क्रमवार रूप से कर रहे हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की तरफ। किसकी तरफ बढ़ते हैं? सिंधु घाटी सभ्यता की तरफ। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इसे पढ़ना, लिखना, जानना दोनों हम लोग के लिए जरूरी है। इसे हम इंडस वैली सिविलाइजेशन की तरफ बढ़ते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता। अब सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ने से पहले एक बात ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को अपने सभी मित्रों साथियों को शेयर कर दीजिएगा ताकि हम इसके साथ आपको लेकर आगे बढ़ सके सिंधु घाटी सभ्यता की तरफ। सिंधु घाटी सभ्यता अगर हम बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खासकर जब सिंधु घाटी सभ्यता की हम बात करते हैं तो एक नगरीय सभ्यता थी और इसकी जो लंबाई चौड़ाई की अगर हम बात करें तो कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है। देखिए पूरा की नोट्स है, मैंने आपको पहले बताया की नोट्स है, और ये यहां पर हम देखेंगे ये जो है ग्यारह हजार किलोमीटर, इसकी जो लंबाई थी उत्तर से दक्षिण कितना था? ग्यारह हजार किलोमीटर, और पूर्व से पश्चिम कितनी थी? सॉरी ग्यारह सौ किलोमीटर, ग्यारह सौ किलोमीटर ईस्ट टू वेस्ट थी, आ, उत्तर से दक्षिण, उत्तर दक्षिण ग्यारह सौ किलोमीटर और पूरब पश्चिम जो थी वो सोलह सौ किलोमीटर थी। यहाँ पर नोट्स में लिखा हुआ है, आप एक बार देख लीजिएगा। जब हम सिंधु घाटी सभ्यता की बात करते हैं तो सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता क्यों पड़ा, ये हम लोग वैकल्पिक विषय इतिहास में पढ़ लेंगे। यहाँ पर सबसे पहला काम हम लोग यही करते हैं कि हम नोट्स के माध्यम से आगे करके चलते हैं। यहाँ पर अगर हम देखेंगे कि अठारह सौ बासठ में, अठारह सौ बासठ में चार्ल्स मेनन द्वारा इसकी पुष्टि की जाती है कि भैया अब क्या मिल गया है, सिंधु घाटी सभ्यता मिलने जा रहा है, माने कोई सभ्यता मिला है, एक इंडस वैली सिविलाइजेशन में सिविलाइजेशन कोई मिला है। इसके जन्मदाता क्या थे? अलेक्जेंडर कनिंघम थे, अलेक्जेंडर कनिंघम थे। और नेतृत्वकर्ता कौन थे? जॉन मार्शल थे। माने सिंधु घाटी सभ्यता इंडस वाली जो सिविलाइजेशन थी ना, इसमें कुछ बातें याद रखनी है कि अठारह सौ बासठ में चार्ल्स मेनन द्वारा पुष्टि की जाती है। इसके जो जन्मदाता थे वो अलेक्जेंडर कनिंघम थे और नेतृत्वकर्ता कौन थे? जॉन मार्शल थे। कौन थे? जॉन मार्शल थे। अब यहां पर कई चीजें हैं, भागों में इसे डिवाइड किया गया है, जैसे स्नानागार, क्या था? स्नानागार, अन्नागार, तराजू, पशुपति, शिव की मुहर, कांसे की नर्तकी की मूर्ति, मृतकों का टीला। ये कहां पर मिला? ये मोहनजोदड़ो मिला। कहां पर मिला है? मोहनजोदड़ो मिला है। अब हम देखते हैं कहां पे है ये मोहनजोदड़ो। यहां पे देखिए, एकदम ध्यान से देखिएगा, ये मोहनजोदड़ो सिंधु कहां है? मोहनजोदड़ो सिंधु, ठीक।
सुतकांगे डोर सिंधु में, सुतकांगे डोर सिंधु में, फिर कोटदाजी है। तो यहाँ पर देखिए सबके अलग अलग पेंट के कलर से यहाँ पे इसको बनाया गया है। सबसे पहले हम लोग यही देखते हैं कि मोहनजोदड़ो से क्या मिला। एरिया वाइज अगर देखा जाए तो सबसे लार्जेस्ट जो था, एरिया के क्षेत्रफल के दृष्टिकोण देखा जाए तो सबसे बड़ा जो हिस्सा था वो मोहनजोदड़ो का था। किसका था? मोहनजोदड़ो का। मोहनजोदड़ो में क्या क्या चीजें मिली, अब हम लोग उसे क्रमवार रूप से देखते हैं। यहाँ पे स्नानागार मिला, अन्नागार मिला, तराजू, पशुपति, शिव की मुहर, कांसे की नर्तकी की मूर्ति, मृतकों का टीला किसे कहते हैं? मोहनजोदड़ो कहते हैं, जो एरिया वाइज सबसे लार्जेस्ट था। अब ये क्या था? अर्ध औद्योगिक नगर था, अर्ध औद्योगिक नगर था। आर सैंतीस कब्रिस्तान मिला, प्रसाधन बॉक्स मिला, कहां पे? हड़प्पा में 1921 में। अन्नागार रावी नदी के किनारे मातृदेवी की मूर्ति मिली। तो ये आपके लिए माटी कोड दीजिए में। अब यहां पर हम और आगे देखते हैं, मिट्टी का हल, मिट्टी का हल कहां मिला? बनवाली सरस्वती नदी के किनारे। राखीगढ़ी सबसे सेकंड एरिया लार्जेस्ट था, सबसे बड़ा मोहनजोदड़ो और सेकंड लार्जेस्ट एरिया राखीगढ़ी था, यह परीक्षा में पूछा जाता है। कालीबंगा घग्गर नदी किनारे था। अब देखिए जो कालीबंगा था, ये कालीबंगा जो था ये कहां पे है? घग्गर नदी के किनारे है। यहां पर कच्ची ईंट, यहां पे देखिएगा यह कच्ची ईंट मिला है, अलंकृत ईंट मिले, कच्ची ईंट और अलंकृत ईंट मिले हैं। जुते हुए खेत हवन कुंड के साथ कहां से मिलते हैं? ये कालीबंगा घग्गर से, ठीक, कालीबंगा घग्गर से मिलते हैं। अब यहाँ पे देखिए रोपड़ सतलज नदी किनारे, यहाँ पे घोड़ा के साथ नहीं मिलते रोपड़ से। अब ये हो गया आपका। अब आते हैं चौहंदड़ों। चौहंदड़ों से देखिए क्या क्या मिला है, ध्यान दीजिएगा। चौहंदड़ों से क्या क्या मिला है? दुर्गकृत नहीं मिला है, वक्राकार ईंट मिला है यहाँ से, हाथी के दांत की कंघी मिली है, मनके का कारखाना मिला है और लिपस्टिक चार पहियों वाली गाड़ी मिली। कहां से? ये चौहंदड़ों से मिली। देखिए चौहंदड़ों यहाँ पर है, यहाँ से इसके साक्ष्य मिले। फिर सुतकोटदा, जो सुतकोटदा था यहाँ से घोड़े की हड्डियां, सुतकोटदा से क्या मिली है? घोड़े की हड्डियां मिली। क्या मिली है? घोड़े की हड्डी मिली है। यह भी परीक्षा में पूछे जाते हैं। फिर हमने देखा शैलकृत जलकुंड, ये थर्ड एरिया था धौलावीरा, उन्नीस सौ इक्यानवे में एक तरह से खोजा गया। ये तीसरा सबसे बड़ा क्या था? मोहनजोदड़ो। दूसरा क्या था? राखीगढ़ी। तीसरा जो आपका एरिया था वो क्या था? धौलावीरा, जहां से शैलकृत जलकुंड मिलते हैं। विभाजन में इसमें तीन हिस्से थे, द्वार पर इस तरह से बना हुआ चिन्ह मिला। ठीक, दैमाबाद में तांबे का रथ मिला था। दैमाबाद में क्या मिला था? तांबे का रथ मिला था। क्या मिला था? तांबे का रथ। और आगे देखेंगे लोथल भोगवा नदी। अब लोथल में क्या था इसको देखेंगे। लोथल मुख्य द्वार सड़क पर विभाजन विभाजित थे।
सती प्रथा के साक्ष्य मिले, हाथी दांत का स्केल मिला, ठीक है, पासा मिला और गोदीवाड़ा मिला, अग्निक वेदिका मिली। तो ये लोथल में मिला जो भगवान नदी के किनारे पे था, तो लोथल में आप देख सकते हैं। फिर अब देखिए यहां पर देखिए नदी याद करने का, सिंधु घाटी सभ्यता के नदी याद करने का ट्रिक था, ठीक। तो यहां देखिए आलमगीर भी आपको मिल गया, आलमगीर यहाँ पे था, आलमगीर फैला हुआ। तो इस प्रकार से आप इसे एक लाइन में देख पाएंगे कि पूरी तरह से अगर आपको याद करना हो, पढ़ना हो, समझना हो, किस तरह से याद करेंगे इसको। नदी याद करने का जो ट्रिक है, मैं आपको यहाँ पे पहले तो प्रमुख खोजें बता दूं। यहाँ पर जो प्रमुख खोज है, उन्नीस सौ इक्कीस से हड़प्पा में आर डी साहनी, उन्नीस सौ बाईस में मोहनजोदड़ो आर डी बनर्जी, उन्नीस सौ इकतीस में चौहनदड़ो जी मजुमदार, उन्नीस सौ तिरपन में कालीबंगा बीबी लाल, उन्नीस सौ चौवन में रंगपुर लोथल रंगनाथ राव, उन्नीस सौ चौवन में रोपण और आलमगीरपुर यज्ञदत्त शर्मा, उन्नीस सौ चौहत्तर से इक्यानवे बनवाली और धौलावीरा आर एन वेस्ट। ठीक है, अब देखिए ये पूरा स्क्रीनशॉट चाहे तो कर ले, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सबके बहुत ज्यादा काम आने वाली है, ये नोट्स आपके लिए बहुत जरूरी है। ठीक है, अब हम देखते हैं नदी याद करने का जो ट्रिक है क्या था। लोभी मौसी का हरा कहा रमा ने ले लिया क्योंकि वो रोज बस से जाती है। तो ये इसका जो ट्रिक है ये कई बार परीक्षा में आता है नदी को लेकर। नदी का ट्रिक क्या था, लोभी मौसी का हरा कंघा रमा ने ले लिया क्योंकि वो रोज बस से जाती है। अब नदी का ट्रिक हमें मिल ही गया, अब इसको याद कैसे करना है वो आपके ऊपर है। कोशिश किया गया ताकि आपको याद हो जाए। लोभी लोथल भगवान नदी किनारे, मौसी मोहनजोदड़ो, मौसी माने मौसी मोहनजोदड़ो सिंधु नदी किनारे, हरा हड़प्पा रावी नदी किनारे, कंघा कालीबंगा घग्गर नदी किनारे, रमा रंगपुर मादर नदी किनारे, रोज रोपड़ सतलज नदी किनारे, और बस बनवाली, बस बनवाली सा से सरस्वती नदी किनारे, मोची मो से मांडा चा से चिनाब। देखिए लोभी माने एक तरफ स्थान है, दूसरी तरफ किस नदी किनारे है, तो ध्यान दीजिएगा। लोभी लोथल भगवान नदी किनारे, मौसी मोहनजोदड़ो सिंधु नदी किनारे, हरा हड़प्पा रावी नदी किनारे, कंघा कालीबंगा घग्गर नदी किनारे, रमा रंगपुर मादर नदी किनारे, रोज रोपड़ सतलज नदी किनारे, बस बनवाली सरस्वती नदी किनारे, मोची मांडा चिनाब नदी किनारे। तो इस प्रकार हम लोगों ने कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को सिंधु घाटी सभ्यता में पढ़ा और रट लिया। ठीक, अब हम और आगे चलते हैं और देखते हैं अब सिंधु घाटी सभ्यता में और हमें क्या पढ़ना है। अब इसकी प्रमुख विशेषता पढ़ लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता क्या थी। अब यहाँ पे जो हथियार मिले वो पत्थर के मिले। हथियार कैसे मिले हैं? सिंधु घाटी सभ्यता में पत्थर के हथियार मिले हैं। हथियार कैसे मिले हैं? पत्थर के। देखिए हथियार पत्थर के मिले, लेकिन युद्ध के साक्ष्य नहीं मिले, युद्ध के साक्ष्य नहीं मिले यहाँ पर। इस सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं। कौन सभ्यता कहते हैं? कांस्य युगीन सभ्यता। लेकिन सबसे ज्यादा जो धातु प्रयोग हुई है वो तांबा। सबसे ज्यादा कौन सी धातु प्रयोग हुई है? तांबा। सभ्यता का नाम तो है कांस्य युगीन, लेकिन सबसे ज्यादा इसमें धातु जो प्रयोग हुई है वो तांबे की हुई है। किसकी धातु प्रयोग हुई है? तांबे की धातु सबसे ज्यादा यहाँ पे प्रयोग हुई है। नगरी की सभ्यता है, ये कैसी सभ्यता है? एक नगरीय सभ्यता है, लेकिन गांव की संख्या ज्यादा मिली है। ध्यान दीजिएगा, यह एक नगरीय सभ्यता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे गांव की संख्या सर्वाधिक है। यहाँ पे गांव की संख्या क्या है? सर्वाधिक है। किसकी संख्या? गांव की संख्या सर्वाधिक है। नगरों का विभाजन, नगरों का विभाजन, पूर्व में जो नगर थे वो आम जनता के लिए थे और जो पश्चिम में थे वो शासक के लिए थे। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप एमसीक्यू प्रश्नों के लिए भी है, लिखित प्रश्नों के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए कह रहे हैं इस सीरीज में बने रहिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करेगा, बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज है। अब हम आगे देखते हैं, अपवाद की बात करें तो अपवाद में धौलावीरा में तीन भाग थे। नगर में देखा जाए सभी जगह दो भाग थे, पूरब और पश्चिम, लेकिन अपवाद में धौलावीरा तीन भाग थे, ठीक है, जबकि लोथल में केवल एक ही भाग था। लोथल में एक भाग और धौलावीरा में तीन भाग था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कम समय में बेहतर तैयारी करने के लिए, रिवीजन करने के लिए ये नोट्स आपके लिए रामबाण है सिलेक्शन के लिए। आप परीक्षा देकर आइएगा, देखिएगा ना, इससे बाहर आपको प्रश्न नहीं मिलने वाले हैं। सड़कें कच्ची थी, सड़कें कैसी थी? कच्ची थी, लेकिन जो मोहनजोदड़ो की सड़कें थी वो पक्की थी। मोहनजोदड़ो की सड़कें कैसी थी? पक्की सड़क थी, और यहाँ पे बाकी सड़कें कच्ची थी। जल संरक्षण, जल संरक्षण कैसा था? जल संरक्षण पर विशेष बल दिया गया था सिंधु घाटी सभ्यता में। मकान कैसे बने थे? मकान यहाँ पर पक्की ईंटों के बने थे। कहां बने थे? पक्की ईंट के मकान मिले, लेकिन कालीबंगा में कच्ची ईंट के मकान मिले। कालीबंगा में कैसे मिले हैं? कच्ची मीट, कच्ची ईंटों के मकान मिले हैं। अब भवन निर्माण, अगर हम भवन निर्माण की बात करें तो जो भवन निर्माण था उपयोगिता पर बल दिया गया, अलंकरण पर नहीं, उसकी उपयोगिता पर ही बल दिया गया भवन बनाने में, उसकी अलंकरण पर नहीं, उसकी सुंदरता पर नहीं। लेकिन अगर अपवाद की बात करें तो जो कालीबंगा के भवन थे, कालीबंगा के जो मकान थे वो कैसे थे? अलंकृत ईंटों के बने थे। कैसे बने थे? अलंकृत ईंटों के बने हुए, सजे हुए ईंटों के बने हुए थे। जो मकान के द्वार मुख्य सड़क पर नहीं खुलते थे, जो मकानों के दरवाजे होते थे वो मुख्य सड़क पर नहीं खुलते थे, लेकिन अपवाद में लोथल में जो मकान थे उनके दरवाजे मुख्य सड़क की तरफ चलते थे। ठीक है, ये हो गया। अब मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार, माने मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार मिला है जो तेरह गुणे सात गुणे तीन मीटर का था। ये भी परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं, आप लोग को भी इन सबको याद करना होगा। चौहंदड़ो मनके का कारखाना मिला था। चौहंदड़ों में क्या मिला था? चौहंदड़ों में मनके का कारखाना दुर्गीकृत नहीं था, वक्राकार ईंट था। यहाँ पे ईंट जो था वो वक्राकार था। मनके के कारखाने मिले हैं और दुर्गीकृत नहीं था, लेकिन ईंट जो थे कैसे थे? वर्गाकार थे, जो परीक्षाओं में खूब ज्यादा पूछ ले जाते हैं। अब आगे है गेहूं, चना, जौ, कपास की खेती चावल की खेती नहीं होती थी, माने गेहूं खेती के साक्ष्य मिले हैं, चने की खेती के साक्ष्य मिले हैं, कपास की खेती के साथ मिले हैं, लेकिन चावल की खेती नहीं। अब ध्यान दीजिएगा, अपवाद में देखा जाए तो रंगपुर और लोथल में धान की भूसी मिली है। अब यहां पर कहेंगे सर गेहूं, चना, जौ, कपास की खेती मिले, चावल की खेती नहीं, बल्कि उत्पादन अधिशेष मिले हैं, उत्पादन अधिशेष मिले हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा के लिए इसे लिख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे है रोपण। आगे क्या है? रोपण, माने घोड़े के प्रयोग से युक्त नहीं है। माने ध्यान दीजिएगा, मैं इस पे बात करूं, आप इसे नोट्स देख लीजिएगा। रोपण घोड़े के प्रयोग से युक्त नहीं, हाथी गेंडा मिले यहाँ पे। सुतकोटदा में घोड़े की हड्डियों के साथ मिले हैं। सुतकोटदा में क्या मिले हैं? घोड़े के हड्डियों के साथ मिले। क्या मिले हैं? घोड़े के हड्डियों के यहां पर साक्ष्य मिले हैं। अब आगे है बैलगाड़ी यातायात। बैलगाड़ी जो थी यातायात का मुख्य साधन जहाज, नाव भी था। लोथल प्रमुख बंदरगाह था, लोथल प्रमुख बंदरगाह था। और गोदीवाड़ा में साक्ष्य मिले हैं कि बैलगाड़ी यातायात का मुख्य साधन था जहाज और नाव। तो लोथल प्रमुख बंदरगाह था, गोदीवाड़ा के साक्ष्य थे। अब हम और आगे चलते हैं। वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी। यहां पर क्या था कि वस्तु विनिमय प्रणाली प्रचलित थी, माने सामान को लेने देने की बात थी। एक सामान देकर दूसरा सामान, गेहूं देकर आप चना ले सकते थे, लेकिन मुद्रा नहीं थी, माने मुद्रा के विनिमय के साथ यहां पर नहीं मिले हैं। मोहरों का प्रयोग वस्तुओं पर सील अंकित करने के लिए था। जो मोहरें थी उनका जो प्रयोग होता था यहाँ पे, मोहरों का प्रयोग वस्तुओं पर सील अंकित करने के लिए, सील लगाने के लिए प्रयोग किया जाता था। लोथल में हाथी के दांत के स्केल मिले। हाथी के दांत क्या मिले? स्केल मिले हैं। मोहनजोदड़ो में तराजू के साक्ष्य मिले। किसके? मोहनजोदड़ो में तराजू के साक्ष्य मिले हैं। मेसोपोटामिया के सम्राट, आप लोग ध्यान दीजिएगा कि मेसोपोटामिया के जो सम्राट थे, जिसका सारगौण का अभिलेख मिला है, इसका मतलब व्यापार भी होता था। मेसोपोटामिया के सम्राट सारगौण का अभिलेख मिला है, व्यापार के साक्ष्य मिले हैं, जिसका केंद्र हड़प्पा और मोहनजोदड़ो थे। जिसके केंद्र क्या थे? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो थे।
मतलब इस पूरे सीरीज को अगर आप पढ़ लेंगे तो आप परीक्षा में एक दो बार रिवीजन कर लेंगे, इसके बाहर परीक्षा में सवाल नहीं आएगा। कालीबंगा में जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। बनवाली में मिट्टी के हल मिले। बनवाली में क्या मिले हैं? मिट्टी के हल मिले हैं। मोहनजोदड़ो में विशाल अन्नागार मिले हैं, पंद्रह गुणे पैंतालीस गुणे पंद्रह मीटर का, और हड़प्पा में भी विशाल अन्नागार के साक्ष्य मिले। तो ये थे आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। मैं आपसे बार बार कहूंगा कि परीक्षा के लिए सबको तैयार रखिएगा। अब हम सिंधु घाटी या सिंधु सभ्यता को थोड़ा और आगे ले चलते हैं और और आगे पढ़ते हैं। देखिए, आप मैराथन सीरीज भी पढ़िए और हमारी जो इतिहास सीरीज उसको भी पूरा पढ़ लीजिए। उसके बाद आप इसके एमसीक्यू को सॉल्व करिएगा, या फिर जो हम एमसीक्यू सीरीज आपके लिए लेकर आएंगे उसके तीनों पढ़ने के बाद आप परीक्षा हॉल में जब भी जाएंगे ना, सारे प्रश्न आपके सही होने वाले हैं। रट लीजिए, लिख लीजिए, लेकिन सारे नोट्स आप ले लीजिएगा, मेरी राय है, बाकी आपकी मर्जी। अब देखिए, वर्ण विभाजन नहीं था, यहां पर वर्ण का विभाजन नहीं था, लेकिन वर्ग विभाजन था। लेकिन क्या था? वर्ग विभाजन था। वर्ण का तो विभाजन नहीं था यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता में, सिंधु सभ्यता में, लेकिन वर्ग विभाजन था। वर्ग में क्या थे? विद्वान, श्रमिक, योद्धा, व्यापारी। माने विद्वान, व्यापारी, श्रमिक और योद्धा, इन वर्गों में विभाजित था, लेकिन वर्ण विभाजन नहीं था यहाँ पे। मातृदेवी की मूर्ति मिली जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है यहां पर मातृ सत्तात्मक था, समाज था। इन्हें उर्वरता की देवी मानी गई है, जो हड़प्पा से साक्ष्य मिले हैं। अब यहां पे जो प्रजाति थी, ज्यादातर जो प्रजातियां थी वो भूमध्य सागरी थी, मंगोलायड, पोट्रो मास्ट्रोलायड, अल्पाइन। तो चार तरह की प्रजाति मिले, भूमध्य सागरी, मंगोलायड और प्रोटो मास्ट्रोलायड और अल्पाइन। लेकिन सबसे ज्यादा जो थी वो भूमध्य सागरी थी। ये परीक्षा में पूछा जाता है। मैं चाहूंगा इसे रट लीजिए, याद कर लीजिए, अगर आप सिलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं तो, वैसे आपकी मर्जी। आगे हम देखते हैं स्त्री पुरुष दोनों आभूषण धारण करते थे। स्त्री और पुरुष दोनों आभूषण पहनते थे, सूती वस्त्र भी पहनते थे। वस्त्र में कौन सा था? सूती वस्त्र था उनका। अब चहुंदड़ों में लिपस्टिक जो रंजन सलाका, लिपस्टिक के साक्ष्य मिले रंजन सलाका के। और चहुंदड़ों में ही हाथी की दांत की कंघी मिली है, माने चहुंदड़ों में ही हाथी के दांत की कंघी भी मिली है। यह भी परीक्षा में पूछा जाता है। अब मनोरंजन के लिए पासा का खेल होता था, कहां पे? लोथल में।
और लोथल में ही जमीन में सौ दफनाने के साक्ष्य मिले हैं और सती प्रथा का भी साक्ष्य जो है वो लोथल में ही मिला है। लेकिन अंत्येष्टि यहां पर तीन प्रकार से होती थी, ये मैंने इतिहास सीरीज में पूरा पढ़ाया हुआ है। यहाँ पे जो अंत्येष्टि माने अंतिम संस्कार जो होता था वो तीन तरह से हुआ करता था। कैसे? पूर्ण समाधिकरण माने पूरा दफना दिया जाता था। आंशिक समाधिकरण माने पहले आधा चिल कौवे खा जाते थे, जो बचता था उसे दफन कर दिया जाता था। अग्नि दाह संस्कार माने आग में जलाने वाले दाह संस्कार, और हड़प्पा में जो आर थर्टी सेवन कब्रिस्तान भी मिले हैं। तो ये भी चीजें आपकी परीक्षा के लिए काफी हद तक उपयोगी और महत्वपूर्ण है, जो भी साथी हमारे साथ पढ़ रहे हैं। आगे हम लोग देखेंगे सर्वाधिक प्रतीक चिन्ह, जो सर्वाधिक प्रतीक चिन्ह थे वो कैसे थे, वो भी परीक्षा में पूछ लेते हैं, तो उसको भी हम लोग देखेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे। चलिए देखते हैं कैसे। हमने देखा कि सबसे ज्यादा जो प्रतीक चिन्ह मिला था कुछ इस तरह से था, शायद आपको दिख रहा होगा। ये देखिए यहां पर जीव के चिन्ह में मछली का चित्र मिला था। कैसी मछली मिली थी। अब यह मुहरें कैसी मिली थी? वर्गाकार लिपि के साथ पशु चित्र मिला था। माने मोहरे वर्गाकार जो मिली थी वो लिपि के साथ पशु चित्र थी, लेकिन जो आयताकार थी वो उसमें लिपि का अंकन था, लिपि लिखा हुआ था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना मुहरों के बारे में। मैं चाहूंगा आपको दिख रहा होगा, आप इसकी स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं। अब यहां पर अगर हम और आगे चलें तो अब देखिए किस कलर का हम लोग, अच्छा ग्रीन कलर यूज करते हैं। मोहनजोदड़ो दिख रहा है ग्रीन कलर, हाँ। मोहनजोदड़ो में क्या था? पशुपति शिव की आकृति की मुहर मिली है। किसमें? पशुपति शिव की आकृति की मुहर मिली है, जिसमें दायां हाथी, दाएं साइड हाथी और बाघ थे, बाएं साइड गेंडा और भैंसा था। इसका मतलब वह हाथी और बाघ दोनों जानवर से परिचित थे, गेंडा और भैंसा से भी वो परिचित थे। पांव के पास हिरण था, पांव के पास क्या था? हिरण। माने मोहनजोदड़ो में पशुपति शिव की आकृति की मुहर मिली, जहां दाएं हाथी और बाघ थे, बाएं साइड गेंडा और भैंसा थे, और जो पांव था वहां पे क्या था? हिरण। आगे हम लोग देखते हैं मोहनजोदड़ो में कांसे की नर्तकी की मूर्ति मिलती है, कांसे की नर्तकी की मूर्ति मिलती है, और जो वहां पे ये द्रवी मोम विधि द्वारा बनाई गई थी। ठीक, आगे देखते हैं पशु आकृतियों के सर्वाधिक, पशु आकृतियों में सर्वाधिक एक सिंग वाले गैंडा सबसे ज्यादा मिले हैं। जो सबसे ज्यादा पशु आकृति मिली है वो एक सिंग वाला गैंडा सबसे ज्यादा फेमस है। कुबड़ वाला बैल जो पवित्र माना जाता, कुबड़ वाला बैल जो पवित्र माना जाता था वो भी यहां पर मिले हैं।
अब हम आगे देखेंगे मानव आकृतियों में सर्वाधिक स्त्रियां। मानव आकृतियों की बात करें तो सबसे ज्यादा किसकी मिली है? स्त्रियों की मिली है। किसकी मिली है? स्त्रियों की। यह भी आपकी परीक्षा में खूब सारे झोला भर भर के पूछे जाते थे। मानव कृतियों में सर्वाधिक आकृति किसकी मिली है? स्त्रियों की। किसकी? स्त्रियों की, जो परीक्षा में खूब पूछ लिया जाता है। अगला है मोहरों पर अंकित पशु आकृति। माने जो मोहर थे उन पर अंकित जो पशु आकृति थी उसमें सबसे ज्यादा क्या था? कोई बता सकता है? एक श्रृंगी पशु। क्या था? एक श्रृंगी पशु था। आगे हम देखेंगे गणित, धातु विज्ञान, मापतौल, ग्रह नक्षत्र, मौसम आदि वैज्ञानिक ज्ञान के भी परिचित थे। मतलब सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो गणित विषय, धातु विज्ञान, नापतौल, मापतौल, ग्रह नक्षत्र और मौसम संबंधी जानकारी उनके पास थी। वो वैज्ञानिक ज्ञान को भी परिचित थे, उसे भी जानते थे। वहां पे मूर्ति पूजा प्रचलित थी। क्या थी? मूर्ति पूजा प्रचलित थी, लेकिन मंदिर के साक्ष्य नहीं मिले। मूर्ति पूजा तो प्रचलित थी लेकिन मंदिर के साक्ष्य वहां पर नहीं मिले। प्रसाधन बॉक्स भी मिले हैं, कहां पे? हड़प्पा से। तो ये काफी इंपॉर्टेंट, काफी महत्वपूर्ण थी आप सबों के लिए। लिख रहे हैं तो लिख लीजिएगा, सुन रहे हैं तो सुन लीजिएगा, भाई सिलेक्शन लेना है आपको। अब हम इनकी संस्कृतियों की तरफ चलते हैं। इनकी संस्कृतियां कैसी थी, क्योंकि इसे हम ताम्रपाषाणकालीन कहते हैं। क्या, कौन सी कहते हैं? ताम्रपाषाणकालीन। अब सिंधु घाटी सभ्यता के जो समकालीन सभ्यताएं थी, कैल्कोलिथिक एज जो ताम्रपाषाणकालीन थी, उसके जो समकालीन थे वो सुमेरियन सभ्यता थी, मिस्र की सभ्यता थी और रोमन की सभ्यता थी। ठीक है, अब हम इस सेशन को और आगे आपके साथ ले चलते हैं। अब यहां की जो संस्कृति थी उसे अगर हम लोग देखेंगे तो पढ़ेंगे। अब देखिए, लाल व काले रंग की मृदभांड, लाल और काले रंग की जो मृदभांड ताम्रवती यहां पर मिली है।
सबसे पुरानी आहार संस्कृति, सबसे पुरानी कौन सी आहार संस्कृति? इक्कीस सौ ईसा पूर्व यहीं पर मिली है। पक्की ईंटों के जो साक्ष्य मिले हैं वो कहां मिले हैं? बालाथल और गिलूद में। पक्की ईंटों के साक्ष्य कहां मिले हैं? बालाथल और गिलूद में। यह पूछा जाता है। अगर मृदभांड की बात किया जाए, मृदभांड तो गेरुवर्णी मृदभांड संस्कृति जो थी यह लौहयुगीन संस्कृति, लौहयुगीन संस्कृति क्या थी? गेरुवर्णी मृदभांड की संस्कृति थी। और चिराद संस्कृति जो थी, सोनपुर की चिराद संस्कृति, यहां पर काले लाल मृदभांड मिले हैं। दूसरा जो प्लेस था, अगर काले मृदभांडों का काले लाल मृदभांड, सेकंड प्लेस जो था चिराद संस्कृति सोनपुर में। और गिरवी मृदभांड संस्कृति लौह युगीन संस्कृति की सबसे बड़े उदाहरण है। ये देखिए यहां प्रभास है और रंगपुर है। और आगे चलते हैं हम लोग, मालवा संस्कृति कायथा व नौदा टोली। कायथा व नौदा टोली जो था मालवा संस्कृति, यहां पे अनाज के साक्ष्य मिले। किसके साक्ष्य मिले हैं? अनाज के साक्ष्य मिले हैं। चिराद संस्कृति से काले लाल मृदभांड, बलात और गिलूद से पक्की ईंट, लाल और काले रंग के मृदभांड ताम्रवती से मिले हैं। कहां से? ताम्रवती से। सबसे पुरानी आहार संस्कृति। ठीक, पशुओं के पांव काटकर दफनाए जाते थे। ध्यान से देखने वाली बात है सभी के लिए, जो हम चाहेंगे कि आप लोग यहाँ पे देखें और समझे। देखिए, पशुओं के पांव काटकर दफनाए जाते कहां पे? जारवे संस्कृति। पटसन के साथ नेवासा व इमामगढ़ दैमाबाद में क्या मिले हैं? पटसन के साक्ष्य मिले हैं। और वहीं गेंडा हाथी भैंस रथ चलाता मनुष्य की जो आकृति मिली है वो दैमाबाद में मिली। कहां पे मिली है? दैमाबाद में। माने गेंडा हाथी भैंस रथ चलाता मनुष्य की जो आकृति मिली है कहां पे? दैमाबाद। अगर हम दक्षिण भारत की बात करें तो हाथ से निर्मित व चाक निर्मित मृदभांड के, माने हाथ से बना और चाक से बना मृदभांड के साथ में दक्षिण भारत में मिलते हैं। घरों की छत शंकुआकार जो थी वो कहां से मिलती है? दक्षिण भारत से मिलती है। इस प्रकार हम लोगों ने दक्षिण भारत की जो संस्कृति थी वो हम लोगों ने पढ़ने जानने का प्रयास किया। यहां तक मुझे लगता है कि आप लोगों के जो कॉन्सेप्ट थे वो पूरी तरह से क्लियर हो चुके होंगे। फिर भी आपके मन में कोई संशय, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। यहां पर हम लोगों ने देखा हड़प्पा सभ्यता में प्रचलित धातु, क्या थी? सोचता सीटी। सोचता माने सोना, चांदी, तांबा, सीसा, टीन। बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से खूब परीक्षा में सवाल झोला भर के आते हैं। हड़प्पा सभ्यता में प्रचलित धातुएं कौन सी थी? सोना, चांदी, तांबा, सीसा और टीन। तो यहां तक अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया ना, तो आप इसे रट लीजिएगा, लिख लीजिएगा, फिर भी कोई सवाल कोई प्रश्न हो तो कमेंट करके जरूर पूछेगा। मैं बार बार कहूंगा वीडियो को शेयर करिएगा, लोगों तक पहुंचाने का काम करिएगा, ये आपकी भी जिम्मेदारी उतनी जितनी की मेरी। तो यहां पर अब सिंधु घाटी सभ्यता अब समाप्त हो चुकी है। अब हम अगली जो सभ्यता पढ़ेंगे वो कौन सी सभ्यता है? वो है आपकी वैदिक कालीन सभ्यता। कौन सी सभ्यता है? वैदिक कालीन सभ्यता। इसको भी दो भागों में बांटकर हम लोग पढ़ेंगे, ऋग्वैदिक और उत्तर ऋग्वैदिक काल। तो ये भी परीक्षा के लिए बहुत अहम और इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी लोग इस सेशन को पढ़े या देख रहे हैं वो सबसे पहला काम वीडियो को शेयर करें। अगर आप चाहते हैं क्लास में हम और आप जुड़े रहें, बने रहें, तो आप लोग भी टेलीग्राम पर दुर्गेश सर सर्च करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। जो लोग मैसेज नोट्स के लिए करें, देखिए मेरी क्लास निःशुल्क होती है, मैं बार बार आपको कह चुका हूं, नोट्स के लिए आप इस नंबर पर जुड़ सकते हैं। और एनसीईआरटी की सभी नोट्स, एनसीईआरटी और SCERT complete notes E-Learning With Durgesh में छह से लेकर बारह तक की इतिहास साथ साथ अन्य सभी विषय की हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में उपलब्ध है। मैं फिर से कहूंगा कि अगर टेलीग्राम पर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जरूर जुड़िएगा, ताकि हमारी सभी क्लास की लिंक, वीडियो, लेक्चर सभी आपको मिलती रहे। और आप चाहते हैं अगर इसी तरह से मैराथन सीरीज आपके लिए आती रहे तो वीडियो को खूब ज्यादा लोगों तक पहुंचेगा, खूब ज्यादा लोगों तक शेयर करिएगा, ताकि हम इस मैराथन सीरीज, इस रिवीजन सीरीज को आप लोगों तक पहुंचा सकें। और E-Learning With Durgesh ऐप भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे वैदिक साहित्य। कौन सी साहित्य पढ़ेंगे? वैदिक साहित्य पढ़ेंगे। ये साहित्य आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मतलब वैदिक काल पढ़ेंगे, साहित्य क्यों कहें हम?